हेलो स्टूडेंट्स, आज ज्योग्राफी में जो टॉपिक है वो है रिसोर्स। ये जो री वर्ड है यूपीएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो टाइम है आप लोगों का यूपीएससी प्रीलिम्स का, जिसमें तीन री का कंसेप्ट चलता है, that is read, revise and revise. ठीक है ना, जो भी आपने पढ़ा है उसको पॉज कर देना है थर्टी अप्रैल में, and first May to thirty first May only revision part पे फोकस करना है। वैसे रिवीजन का दो स्टेजेस होते हैं, जिसमें से फर्स्ट मंथ का एक रिवीजन होता है एंड फिफ्टीन डेज का एक रिवीजन होता है। मीन्स आपने जैसे आपका थर्टी फर्स्ट मई को एग्जामिनेशन है तो फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल से आप एक रिवीजन करिए टिल फिफ्टींथ ऑफ मई तक, एंड थर्टी फर्स्ट मई तक एक रिवीजन करिए, अगर थर्टी फर्स्ट मई को एग्जामिनेशन इस बार हो रहे हैं तो। ठीक। तो रीड, रिवाइज एंड रिवाइज होने से फोर्थ री आपके पिक्चर में आता है, दैट इज रिटेंशन, रिटेन हो पाता है। एंड फिफ्थ री जो आता है इसके बाद, रिटेंशन के बाद, दैट इज रिजल्ट्स। ठीक है ना। हम लोग बोलते हैं कि रिवीजन पे इतना ज्यादा फोकस क्यों करते हैं यूपीएससी एस्पिरेंट्स के लिए। रीजन ये होता है, देखिए क्या होता है, जब आप यूपीएससी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो उसमें ऑप्शंस होते हैं one two three, two three four. यहाँ पे आप देखोगे कि यूपीएससी एसएससी से डिफरेंस ये होता है कि एसएससी या अदर स्टेट के पीएससी में सिंपल चार ऑप्शन दे देते हैं A B C D, and उसमें से आपको चूज करना होता है। बट यूपीएससी के क्वेश्चंस ऐसे आते हैं, ए बी सी डी चार स्टेटमेंट देंगे एंड ऑप्शंस जो रहेगा one two three, two three four, ये जो कॉम्बिनेशंस के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो कॉम्बिनेशन के क्वेश्चन है इसमें प्रॉब्लम क्या आता है कि even if you are not knowing any of the statement, तो आप वन टू थ्री से वन टू थ्री फोर के बीच में स्विच कर सकते हैं, टॉगल कर सकते हैं। ये एक प्रॉब्लम हो सकता है। और रिवीजन यहाँ पे कैसे रोल प्ले करता है, तो पहले चीज तो आपने समझा कि चार ऑप्शन यहाँ पे ऐसे दिए गए हैं जिसमें चारों स्टेटमेंट आपको समझना है, मतलब एक ही क्वेश्चन में आपको चार क्वेश्चन पूछा है, चारों स्टेटमेंट आपको पता है कि नहीं। इट मीन्स आपको एक लेवल का डीप अंडरस्टैंडिंग तो करना है। और सेकंड, रिवीजन इसमें कैसे रोल प्ले करता है, जैसे क्या है, आपको तीन स्टेटमेंट के बारे में पता है, फोर्थ स्टेटमेंट के बारे में नहीं पता है, तो one two three and one two three four के बीच में आपको कंफ्यूजन हो रहा है। उस टॉपिक को आपने पढ़ा था बट फिर भी आपको फोर्थ स्टेटमेंट पता नहीं था, तो आपका ईगो ये बोलेगा कि आपने ये क्वेश्चन पढ़ा है तो definitely you should attempt it. तो आपने क्या किया, अटेम्प्ट कर दिया, फोर्थ स्टेटमेंट को जस्ट गेसिंग करके आपने अटेम्प्ट कर दिया और हो सकता है वो आपका नेगेटिव में चला गया। तो इससे प्रॉब्लम क्या हुआ, one two three and one two three four में अगर आपको टू थ्री भी पता नहीं रहता तो हो सकता है आप स्किप कर जाते हैं, मतलब उसके बारे में आपने थॉरोली पढ़ा रहता और प्रॉपरली उसको रिवाइज किया रहता तो चारों स्टेटमेंट पता रहता, बट आपको रिवीजन नहीं हो पाया इसलिए आपको दो ही या तीन स्टेटमेंट याद है, फोर्थ स्टेटमेंट में आप श्योर नहीं थे, तो आपके ईगो के कारण से आपने उसको अटेम्प्ट कर भी अटेम्प्ट भी किया और नेगेटिव मार्किंग्स भी लाया, समझ रहे हो ना। और वही जो दूसरा स्टूडेंट है जिसने उसको पढ़ा ही नहीं था तो उसने तो डायरेक्टली स्किप कर दिया, तो उसके कंपैरिजन में आपका अननेसेसरी वन थर्ड मार्क्स लूज हो गए।
इसलिए जो टॉपिक को पढ़ते हो उसको थॉरली पढ़ना है, विथ रिवीजन पढ़ना है, सो दैट ये 1 2 3 एंड 1 2 3 4 वाला कंफ्यूजन ना हो। Are you getting my point? ठीक, तो इस नोट पे मतलब एक और री हम लोग का आता है, दैट इज रिवीजन जो बोल रहे हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट री होता है। ठीक, तो ज्योग्राफी में आज का जो टॉपिक है that is locational factor, agriculture resources, mineral resources and industrial resources. Resources क्या होते हैं? हमारे पास लैंड है, इतना बड़ा ज्योग्राफिकल लैंड मिला हुआ है, वाटर के अवेलेबिलिटी फुल है, क्लाइमेट इस टाइप का मिला हुआ है आपको, बट ये रिसोर्स कब होता है? आप देखोगे कि माइंस जो माइनिंग होता है मोस्टली आपका प्लेटूज में होता है रादर देन माउंटेन्स में होता है। डिफरेंस क्या है दोनों के बीच में? क्या माउंटेन्स में उतना ज्यादा रिसोर्सेस नहीं मिलते हैं? हो सकता है माउंटेन्स में भी वैसे रिसोर्सेस मिले, पर प्रॉब्लम क्या होता है, इसका इकोनॉमिकली वायबल नहीं होता, मतलब उसको खोदने पे जितना खर्चा आएगा वो बहुत ज़्यादा वायबल नहीं होता। हो सकता है उसके कारण से स्टेबिलिटी ऑफ द अर्थ पे इफेक्ट पड़ सके। इसलिए जो झारखंड में जितने जिस लेवल का एग्रीकल्चर एंड माइनिंग होता है, हिमालयस पे आपने देखा है कि माइनिंग किस लेवल पे होता है, तो इसलिए नॉर्मली हिमालयस पे एक तो रिसोर्सेज का कॉस्ट टू बेनिफिट रेशियो अच्छा नहीं है, और वहां पे जो टेरेन है वो इतना ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, टेरेन इतना डिफिकल्ट है कि वहां पे economic viability, exploitation as well as हमारा जो एग्रीकल्चर के लिए जो लैंड है या किसी भी टाइप का रिसोर्स वहां पे सफिशिएंट नहीं है। तो रिसोर्स के लिए एक डेफिनेशन बहुत अच्छा डेफिनेशन है कि रिसोर्स वो है जिसके बारे में हम लोगों को नॉलेज है, तभी वो रिसोर्स है। मतलब हाउ टू यूज इट अगर आपको पता है, एंड दैट यूज जो यूजेबिलिटी या यूटिलिटी जो होता है वो आपके इकोनॉमिक कैपेसिटी को मैच करता है, तभी वो रिसोर्स है, अदरवाइज वो रिसोर्स नहीं है। ओशन में बहुत टाइप के रिसोर्सेस मिलते हैं, बट क्या ये वायबल है? जो मैंगनीज नोड्यूल्स, बहुत टाइप के पॉलीमेटलिक नोड्यूल्स मिलते हैं इंडियन ओशन में, अभी तक developing countries and under developed countries के लिए वो इकोनॉमिकली वैसे वायबल नहीं है, टेक्नोलॉजिकल सुपीरियरिटी नहीं है हमारे पास, इस कारण से ये प्रॉब्लम्स आते हैं। ठीक है ना। तो रिसोर्स का डेफिनेशन समझ गया, जिसका हम लोगों के पास यूज है, इकोनॉमिकली वायबल है और हम लोगों के पास उसका टेक्नोलॉजी है और आपको पता है कि इसको यूज किया जाता है, कैसे किया जाता है, वही चीज रिसोर्सेस होता है। ठीक है, तो इस हिसाब से हमारे पास एग्रीकल्चरल लैंड एक अच्छा रिसोर्स होता है। तो आज का पहला क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड उड़ीसा, ठीक, ये चारों percentage of the forest cover के हिसाब से असेंडिंग ऑर्डर में इसको करने बोला है, असेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है ना। इसमें देखो percentage of the forest cover बोला जाए, मतलब जिस एरिया का, मतलब जो भी स्टेट है जिसका एरिया ज़्यादा बड़ा है वहां पे परसेंटेज डेफिनेटली कम होगा, है कि नहीं। भले वहां के फॉरेस्ट एरिया ज़्यादा हो सकते हैं पर परसेंटेज में जब कैलकुलेट करेंगे तो वो कम आएगा। तो इसलिए दो बड़े स्टेट जो हैं that is Madhya Pradesh and Maharashtra, ये डेफिनेटली टॉप पे तो नहीं आएंगे। मध्य प्रदेश में बहुत सारे फॉरेस्ट हैं बट क्या है लैंड भी तो इतना बड़ा है तो परसेंटेज के हिसाब से कम हो जाएगा। इसलिए क्वेश्चन में क्या बोला है, परसेंटेज, एरिया बोला जाता तो मैं डायरेक्टली मैं मध्य प्रदेश पे आता हूँ, ठीक है ना। तो ये दो तो सबसे लास्ट में होना चाहिए, मतलब ये असेंडिंग में सबसे फर्स्ट में आना चाहिए, मतलब ये टू थ्री तो है ही, तो हमारे लॉजिकल कंक्लूजन से हम लोग एलिमिनेट नहीं कर पा रहे हैं, टू थ्री तो चारों में है, ठीक है ना। फिर छत्तीसगढ़ एंड उड़ीसा, तो इसके लिए हम लोगों को अभी का स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट के बारे में थोड़ा सा जानना पड़ेगा कि कौन सा स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट है। इसमें हम लोगों का 2019 में एक रिपोर्ट निकला जो हर दो साल में निकलता है, उसके हिसाब से परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो छोटे-छोटे जो स्टेट्स होते हैं मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय एंड मणिपुर, ये छोटे-छोटे स्टेट्स में आपको बहुत अच्छे परसेंटेज के हिसाब से फॉरेस्ट मिल जाएंगे। इस एरिया पे झूम कल्टीवेशन होता है, सबसे ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन इसी एरिया पे होता है, बट फिर भी एरिया के हिसाब से यहाँ पे सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट है। वैसे आपको ये याद रखना चाहिए कि 24.56% हमारे एरिया पे फॉरेस्ट एंड ट्री कवर है। वैसे आप मुझे डिफरेंस बता सकते हैं कि what is the difference between forest and tree, tree cover, ठीक है ना। ट्री कवर किसको बोलते हैं, फॉरेस्ट कवर किसको बोलते हैं। तो परसेंटेज के हिसाब से टॉप फाइव में तो वो स्टेट नहीं है, तो हम लोग थोड़ा सा और डीपर जाते हैं। स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से 2019 के हिसाब से जो टॉप के लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर के वाले जो कंट्रीज हैं that is Mary Kom, Mary Kom, Mary Kom मतलब मध्य प्रदेश, अरुणाचल, छत्तीसगढ़, उड़ीसा एंड महाराष्ट्र, ये एरिया के हिसाब से हैं। तो देखिए एरिया के हिसाब से मध्य प्रदेश काफी बड़ा है, अरुणाचल भी काफी बड़ा है, ठीक है ना। बट अगर परसेंटेज के हिसाब से देखा जाए तो हम लोग को थर्ड लेवल पे जो आ रहा है छत्तीसगढ़, वो टॉप पे हो सकता है या अरुणाचल टॉप पे हो सकता है, हमारे हिसाब से लॉजिकली कंक्लूजन निकालते हैं। अब देखते हैं ये जो रिपोर्ट है, देखिए ये रिपोर्ट मैंने directly forest survey of India की रिपोर्ट से निकाला है, इसलिए ये बहुत ऑथेंटिक रिपोर्ट होता है। हम लोग, मैंने हमेशा से बताया है कि रिसोर्स जो आप यूज कर रहे हो वो ऑथेंटिक रिसोर्स होना चाहिए। Either you should follow NCERT, Kurukshetra Yojana या तो मिनिस्ट्री का वेबसाइट, उसी में से किसी से निकालना चाहिए, या यूनाइटेड नेशन या कोई रिनोन्ड ऑर्गेनाइजेशन जैसे डब्ल्यू एच ओ, एफ ओ, इसके से आप निकाल सकते हैं। तो इसके हिसाब से आप देखिए आपको छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड उड़ीसा में आप देखिए आपको जो जो मिल रहा है उसमें ये वाला जो सेक्शंस देखिए, परसेंटेज ऑफ ग्रॉस एरिया, इसमें 41.13 छत्तीसगढ़ में एरिया के हिसाब से एंड 33.15 ओडिशा में। इसके बाद आपको 25.14 एंड इसके बाद 16.50, ठीक है ना। तो ये रिपोर्ट के हिसाब से हम लोग को ये क्लियरली दिख रहा है कि छत्तीसगढ़ होना चाहिए, उड़ीसा होना चाहिए and then Madhya Pradesh and Maharashtra, और असेंडिंग में देखा जाए तो अपोजिट हो जाएगा, ठीक है ना। तो हम लोग देखते हैं जो क्वेश्चन था फिर से चेक करते हैं। तो इसके हिसाब से हम लोगों का ये ऑप्शन करेक्ट दिख रहा है। असेंडिंग ऑर्डर में महाराष्ट्र सबसे लोएस्ट होना चाहिए, सेकंड पे मध्य प्रदेश एंड थर्ड पे उड़ीसा एंड लास्ट है छत्तीसगढ़, जो परसेंटेज के हिसाब से सबसे ज्यादा होगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पायरोलिसिस एंड प्लाज्मा गैसिफिकेशन, ये जो वेस्ट मैनेजमेंट के लिए इसमें से कौन सा टेक्निक यूज होता है, या तो ये टेक्निक किस चीजों के लिए यूज हो रहा है, क्वेश्चन ये है एक्चुअल में। तो इसमें ऑप्शंस मैंने बता दिया, वैसे ऑप्शंस क्या क्या है इसमें। देखिए, रेयर अर्थ मिनरल्स के बारे में को एक्सट्रैक्ट करने के लिए है, नेचुरल गैस के एक्सट्रैक्शन के लिए है, हाइड्रोजन फ्यूल बेस्ड ऑटोमोबाइल्स के लिए कि वेस्ट टू एनर्जी के लिए। तो हम लोगों ने देखा कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट एक इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है स्वच्छ भारत मिशन में, इसलिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट 2016 का एक एक्ट भी आया जिसमें आपको वेरियस मेथड्स बताया गया किस तरीके से सॉलिड वेस्ट को आपको मैनेज करना है। तभी तो आपको ये ग्रीन ब्लू जो आपको डब्बे मिले हुए हैं आप, ताकि आप सेग्रीगेट कर सकें सोर्स पे। तो वेस्ट को रिमूव करने का और वेस्ट से हम लोगों को कुछ आउटपुट निकालने का, मतलब वेस्ट टू वेल्थ निकालने के लिए हमारे पास कुछ ऑप्शंस हैं जिसमें से, और इसको डिस्पोज करने के कुछ ऑप्शंस हैं जिसमें से ये सारे ऑप्शंस हैं। तो देखिए पायरोलिसिस एंड गैसिफिकेशन ये सम ऑफ द प्रोसेस है जिसके थ्रू हम लोग इसको एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं। देखिए एनर्जी में कभी भी कन्वर्ट करना है तो अल्टीमेटली पहले आपको टरबाइन में घुमाना है, और टरबाइन घुमाने के लिए आप क्या स्टीम में कन्वर्ट करते हैं, और स्टीम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, आप क्या करते हो, कोई चीज़ को जलाते हो, जला के बॉयलर से आपने वाटर को बॉयल किया, उससे स्टीम जो निकला उसको टरबाइन घुमाया और उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस किया, ठीक है ना। तो इसी से होता है। तो सारे प्रोसेस जिसमें भी एनर्जी निकालना है, वेस्ट टू एनर्जी निकालना है, उसमें आपको किसी ना किसी तरीके से टरबाइन घुमाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस को एक बार देख लीजिएगा। इट मीन्स ये एक जो प्रोसेस आपको दिख रहा है ये वेस्ट टू एनर्जी का प्रोसेस दिख रहा है, राइट। तो हमारे पास ऑप्शंस क्लियरली विजिबल है, डी ऑप्शन जो है वेस्ट टू एनर्जी टेक्नोलॉजीज, ठीक। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। As per waste management rule 2016 पे के हिसाब से क्या-क्या चीजें हैं। पहला चीज इसमें बोला गया है कि वेस्ट को 5 कैटेगरी में कैटेगराइज करना है आपको, जो वेस्ट होते हैं। सेकंड बोला है कि ये जो रूल है 2016 का, ये जो रूल है ये, ये अर्बन एरिया, नोटिफाइड टाउन्स, ये सब में ही एप्लीकेबल होता है ओनली, ओनली लिखा दिया है तो मतलब ओनली मुझे पसंद नहीं है एज ए UPSC एस्पिरेंट्स अगर मैं होता हूं तो, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखा हुआ है, फिर भी हम लोग देखते हैं। Criteria for the identification of the sites for landfills and waste processing facilities. ये क्राइटेरिया बताता है किस तरीके से कौन से जगह पे वेस्ट का प्रोसेसिंग करना है और कितने कौन से एरिया को आइडेंटिफाई करना है वेस्ट के लिए, वेस्ट के डिस्पोजल के लिए। और वन डिस्ट्रिक्ट में जो वेस्ट है उसको दूसरे डिस्ट्रिक्ट में हम लोग मूव नहीं कर सकते। ये चार ऑप्शन इसने दिया है। तो इसमें सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल में आपको तो पहले तो आप इसको स्ट्राइक आउट कर सकते हो, क्योंकि कोई भी सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट का इतना बड़ा रूल बनेगा तो एक पर्टिकुलर एरिया के लिए नहीं बनेगा, ठीक है ना। अब फाइव कैटेगरी में तो आप नहीं करते, आपको जैसे याद होगा आपके पास तो दो ही बकेट दिखता है। इन रियलिटी क्या है हम लोग देख लेते हैं। तो इन रियलिटी जो है, पहले आपको पीआईबी का मैं एक न्यूज़ दिखाता हूं। इसमें देखो पीआईबी के न्यूज़ को हम लोग बोलते हैं क्यों फॉलो करना चाहिए। देखिए फर्स्ट लाइन पे ही आपको एक आंसर मिल जाएगा। Solid waste management rules revised after 16 years, rules now extended to urban and industrial areas, isn't it? तो ये लाइन को पढ़ के ही आप एक इस ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं। तो हम लोग पीआईबी को फॉलो करना क्यों बोलते हैं, इसका रीजन ये है क्योंकि ये डायरेक्टली गवर्नमेंटल बॉडीज से आता है और वही बॉडीज में आपके जो पेपर सेटर है उन लोग काम कर रहे हैं, तो उनको पता है कि क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं, हैपनिंग्स हो रही हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको फर्स्ट लाइन पे ही दिखा दिया। फिर सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल से रिलेटेड और कुछ देखते हैं। देखिए आपको तीन कैटेगरी में सेग्रीगेट करना है, बायोडिग्रेडेबल, सेकंड होता है ड्राई प्लास्टिक्स, ड्राई जो होते हैं, और एक होता है जो हैजार्डस होते हैं, जैसे डायपर, नेपकिन्स, बैटरीज, आपके थर्मामीटर्स के जो आते हैं, मरकरीज, ये सारे आपको अलग-अलग कैटेगरी, तीन अलग-अलग कैटेगरी में डालना है। बायोमेडिकल वेस्ट होता है, इसको हैजार्डस में आ सकते हैं। तो ये तीन कैटेगरी में आपको डालना है। तो पहला स्टेटमेंट जो वो था फाइव कैटेगरी में डालना, वो गलत हो जाता है। यहाँ पे भी री है, रिकवरी, रीयूज एंड रिसाइकल, ये वेस्ट टू वेल्थ का एक पाथवे है। ऐसे आंसर्स को आप ना मेंस में लिखा करिए, है ना। ये डायरेक्टली आप फ्रेम कर देंगे तो बहुत अच्छा आंसर बनता है, रिकवरी, रीयूज एंड रिसाइकल। और भी कुछ रूल्स है जो मैंने लिखा हुआ है। यहाँ पे एक रूल है, आपको देखिए समझाता हूँ कि जैसे किसी, जैसे ये सिक्किम कंट्री, हिमालयन कंट्रीज कुछ होते हैं, हिमालयन स्टेट्स होते हैं जो, वैसे एरिया पे वेस्ट को मैनेज करने से या वेस्ट को डंप करने से एक तो आपको लैंडस्लाइड की दिक्कत आ सकती है, वहाँ का जो फ्रेजाइल इकोनॉमी होता है वहाँ वो हर्ट कर सकता है, सेम चीज़ वेस्टर्न घाट में हो सकता है। तो वैसे जो वेस्ट होते हैं उनको उस सिटी में ना डंप करके प्लेन एरिया पे डंप किया जाता है। इसलिए सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में ये रूल था कि आप अपने एरिया से दूसरे एरिया पे भी डंप करवा सकते हैं अगर आपका एरिया बहुत ज़्यादा एनवायरमेंटली सेंसिटिव है, ठीक है ना। तो हमारे पास सारे ऑप्शंस के मेरे ख्याल से आंसर आपको मिल गए हैं।
ये एक तो एक्सटेंडेड था, ये जो बी वाला आपका ऑप्शन दिख रहा है ये तो एक्सटेंडेड होना चाहिए था दूसरे एरिया पे भी, ठीक है ना, ये तो नहीं हो सकता। इसके बारे में हम लोग ऑलरेडी देख लिए कि वेस्ट इंटू फाइव कैटेगरीज डालना था। थर्ड हम लोग ने देख लिया कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ द साइट्स ये होना चाहिए लैंडफिल के लिए, और वन डिस्ट्रिक्ट ये भी ऑप्शंस नहीं होना चाहिए। तो चार ऑप्शन को मैंने एलिमिनेट कर दिया, तो हमारे पास ऑप्शन जो बचते हैं या करेक्ट आंसर जो बचते हैं दैट इज, दैट इज कौन सा होना चाहिए, थर्ड बी, सी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है, विच ऑफ द स्टेटमेंट, जो एग्रीकल्चर सॉइल से रिलेटेड कौन कौन से स्टेटमेंट ट्रू हैं, ठीक। इसमें यह बोला गया है कि ऑर्गेनिक मैटर जो होते हैं सॉइल का जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को ड्रास्टिकली रिड्यूस कर देते हैं। ओके, चलो हम लोग इस स्टेटमेंट को रिजर्व रखते हैं। Second, soil does not play any role in the sulphur cycle. देखो ये फेस से नॉट आ गया, इतना बड़ा सॉइल का एरिया वो क्या सल्फर के साइकिल में थोड़ा भी रोल प्ले नहीं करेगा? एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स मैं लाइक नहीं करता हूं एज ए यूपीएससी एस्पिरेंट्स अगर मैं हूं, ठीक है ना। थर्ड स्टेटमेंट जो होता है, irrigation over a period of time can contribute to the salinization of the some agricultural lands. अगर मैं ज्यादा दिन तक इरिगेशन करता हूं, जैसे पंजाब और हरियाणा एरिया, वहां पे काफी ज्यादा इरिगेशन होता है और आप सुने होंगे कि सेलिनाइजेशन का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है ना। तो ये स्टेटमेंट आपको ट्रू लगता है क्योंकि आपको न्यूज पता है। ये भी स्टेटमेंट आपको, ये स्टेटमेंट आपको सही लगता है, ये तो आपको रॉन्ग लगता है, और इस स्टेटमेंट के बारे में आपको डाउट है, ठीक है ना। तो पहला थर्ड स्टेटमेंट तो श्योरली आपको क्या दिख रहा है, करेक्ट दिख रहा है। तो थर्ड स्टेटमेंट तो ये मतलब ये तीन में से होना चाहिए। सेकंड स्टेटमेंट नहीं होना चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन मैंने एलिमिनेट कर दिया। अब ऑप्शन बचता है वन एंड थ्री ओनली। अब देख रहे हो यहाँ पे मैं जो स्टार्टिंग मैंने, मैंने जो कंसेप्ट दिया था कि अगर आप इस चीज को थॉरली पढ़े हो और रिवाइज किए हो तो आपको फर्स्ट स्टेटमेंट के बारे में भी पता होगा, और आपने जस्ट पढ़ा है तो आप क्या करेंगे, आप जबरदस्ती अटेम्प्ट करेंगे और उसके कारण से हो सकता है टू थ्री में से आप एक अटेम्प्ट कर दिए और आपका मार्क्स कट गया, ठीक है ना। तो इसके लिए हम लोग थोड़ा सा फिर से कंसेप्ट जानते हैं कि ये जो सॉइल होता है ये कितना होल्ड करता है अगर ह्यूमस कंटेंट इसमें होता है। देखिए वन टन ऑफ पर हेक्टेयर अगर हम लोग सॉइल कवर को बढ़ा देते हैं तो इनफिल्ट्रेशन, इनफिल्ट्रेशन मतलब जो रेनफॉल होता है वो ग्राउंड वाटर को कितना रिचार्ज करता है, तो इनफिल्ट्रेशन हंड्रेड परसेंट हो जाता है अगर वन टन मैंने पर हेक्टेयर मैंने सॉइल का कवर बढ़ा दिया। वन टन से मैंने पॉइंट सिक्स टन कर दिया तो रन ऑफ मतलब जो ऊपर का लेयर निकल जाना, वाटर के साथ निकल जाना, वो बढ़ जाता है, इन्फिल्ट्रेशन थोड़ा कम हो जाता है। और सॉइल का कवर मैंने निकाल दिया तो इन्फिल्ट्रेशन बहुत कम हो जाता है और रन ऑफ ज्यादा हो जाता है। और ये डेटा मैंने कहां से निकाला है, ये एफ ए ओ के साइड से निकाला है, ठीक है ना। तो each one percentage increase in the soil organic matter ये 20,000 गैलन्स ऑफ वाटर को ये स्टोर करता है, ठीक है ना। ऑर्गेनिक मैटर जस्ट आप 1% इंक्रीज करते हो तो। सल्फर साइकिल में ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि आपको पता होगा सल्फर जो होता है, सल्फर जो साइकिल होता है ये सेडिमेंट्री साइकिल में आता है, इम्परफेक्ट साइकिल में आता है। देखिए कुछ गैसियस साइकिल होते हैं, नाइट्रोजन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड, जो most of the time gaseous form में होते हैं। और ये जो सेडिमेंट्री साइकिल से जो फॉर्म होते हैं सल्फर और फॉस्फोरस, ये most of the time sediments के फॉर्म में होता है, किसी रॉक के फॉर्म में होता है, ठीक है ना। इसको इम्परफेक्ट साइकिल भी बोला जाता है क्योंकि बहुत सालों तक ये सल्फर स्टोर होके एक रॉक के फॉर्म में रह जाता है और रिसाइकल नहीं हो पाता, ठीक है ना। और इसके लिए एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो प्लांट्स होते हैं। आपको पता होगा कि सल्फर प्रोटीन के एमिनो एसिड में एक, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सल्फर आपको वेरियस जो वेजिटेशंस होते हैं उसमें एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उसके ग्रोथ होने के लिए। तो सॉइल में तो सल्फर सल्फर तो होना ही चाहिए, ठीक है ना। तो इसलिए हम लोग लॉजिकली तो करेक्ट बोलता रहे हैं कि ये होना चाहिए करके, ठीक। तो हम लोग ऑप्शंस अगला देखते हैं, क्या ऑप्शंस हम लोग को दिखते हैं, ठीक। ये स्टेटमेंट तो करेक्ट होना चाहिए। A high content of the organic matter, अच्छा, drastically reduces water holding capacity, ये रिड्यूस थोड़ी नहीं करेगा, ये इंक्रीज करेगा, तो ये ऑप्शन गलत हो जाता है, है ना। सेकंड ऑप्शन में डजंट प्ले एनी रोल गलत हो जाता है। तो लास्ट ऑप्शन क्या बचा है, irrigation over a period salinization बढ़ा देता है, ठीक है ना। तो हमारा ये ऑप्शन करेक्ट हुआ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the concept of the conservation agriculture. देखो हम लोग एग्रीकल्चर को रिसोर्स के चैप्टर में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि मैंने बताया कि एग्रीकल्चर रिसोर्स हुआ, क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी चीजें हैं, सॉइल है, वेजिटेशन के जो, जो ऊपर के लेयर होते हैं जिसको ह्यूमस कंटेंट बोलते हैं, ये सारे रिसोर्स का पार्ट होते हैं। Land is also one of the resource, और अगर फर्टाइल है तो बहुत वैल्यूएबल रिसोर्स होता है। तो कंजर्वेशन एग्रीकल्चर में इसमें पर्टिकुलर कुछ ऑप्शंस दिए हैं, इसके अंदर में क्या-क्या चीजें आती हैं। अवॉइड द मोनोकल्चर प्रैक्टिसेस, ठीक है, adopting minimum tillage, okay, avoiding cultivation of the plantation crops, using crop residues to cover soil surface, adopting spatial and temporal crop sequencing and crop rotation. तो यहाँ पे देखो, अगर एग्रीकल्चर को कंजर्वेशन मतलब कम से कम रिसोर्स से यूटिलाइज करना है so that max to max benefit आप दे सको। देखो इनपुट कॉस्ट कम रखोगे तो फार्मर्स को इनकम ज्यादा आएगा, कॉस्टिंग कम रखोगे तो प्रॉफिट ज्यादा आएगा, है ना। अब कॉस्टिंग किस किस चीजें में आती है, एक तो इरिगेशन में आती है जिसमें वाटर पंप डालते हैं, और फर्टिलाइजर में आती है। तो आप क्या किए, अगर आपने क्रॉप के रेसिड्यूज उसके ऊपर डाल दिए तो जो सॉइल में जो मॉइस्चर जो होता है वो रिटेन कर जाता है, वो इवेपोरेट नहीं होता, ठीक है ना। तो अगर आपने जो क्रॉप के जो बचे हुए रेसिड्यूज हैं उसको बस वहीं पे छोड़ दिए तो सॉइल के मॉइस्चर बच गए, एज वेल एज वो लेटर ऑन कुछ डिकम्पोजिशन होके कंपोस्ट बन के वो आपको फर्टिलाइजर का काम करेगा, ठीक है ना। तो दो ऑप्शन, दो अच्छा ऑप्शन मिल जाता है। तो डेफिनेटली कंजर्वेशन एग्रीकल्चर, भले आपको वर्ड पता नहीं है तो ये चीज तो होना चाहिए। और हमेशा से बचपन से आप पढ़ते आ रहे हो क्रॉप रोटेशन करना चाहिए करके, इससे क्या है सॉइल का न्यूट्रिएंट फैक्टर मेंटेन रहता है, ठीक है ना। तो ये भी ऑप्शन होना चाहिए। देखिए यहाँ पे जो वर्ड है स्पेशल एंड टेम्पोरल, इसका मतलब आपको पता है होगा ना। स्पेशल एंड टेम्पोरल में ये होता है कि जैसे एक एरिया पे टाइम के हिसाब से जो डिफरेंसेस आते हैं और एक एरिया से दूसरे एरिया में जो डिफरेंसेस आते हैं, तो स्पेस वाइज जो डिफरेंस आते हैं, जैसे आगरा और दार्जिलिंग के जो क्लाइमेट में जो डिफरेंस है दैट इज स्पेशल डिफरेंस। और अगर with in Darjeeling January and July के जो टेम्परेचर में जो डिफरेंस है that is temporal difference. Within a time में जो डिफरेंस होता है स्पेस सेम रहता है, उसको टेम्पोरल डिफरेंस बोलते हैं, ठीक है ना। तो क्रॉप रोटेशन एक ही एग्रीकल्चरल फील्ड में आपने क्या है क्रॉप का रोटेशन किया, एज वेल एज आपने क्या किया एक लैंड पे मल्टीपल रोटेशन किया और अलग-अलग लैंड पे आपको स्विच ओवर टॉगल करते रहे। एक जैसे इस लैंड पे आपने, अ, राइस ग्रो किया था, दूसरे सीजन में आपने क्या किया, आपने व्हीट को ग्रो किया या पल्सेस को ग्रो किया, ठीक है ना। तो वो हो गया टेम्पोरल। और आपके पास दो हेक्टेयर लैंड है, एक हेक्टेयर लैंड पे आपने पल्सेस ग्रो किया और एक हेक्टेयर लैंड पे आपने राइस ग्रो किया, तो वो हुआ स्पेशल। तो ये दोनों ऑप्शन तो करेक्ट होना चाहिए, ठीक है ना। अब हम लोग के पास ऑप्शन होता है कि अवॉइडिंग मोनोकल्चर प्रैक्टिस। अच्छा, पहले हम लोग देखते हैं फोर और फाइव करेक्ट होने से क्या बन जाता है हमारा आंसर। तो फोर एंड फाइव एक ये होता है, एक ये होता है। तो हम लोग को श्योरली जाना जरूरी है, that is third option. Third option हम लोग को पता चल जाए तो हम लोग का काम हो जाता है। थर्ड ऑप्शन में क्या बोला है, avoiding the cultivation of the plantation crops. देखो क्या है, प्लांटेशन के लिए जो क्रॉप्स यूज होते हैं, टोबैको वगैरह होते हैं, है ना, जो कमर्शियल मेनली आपको लोग बोलते हैं इसको, अ, कमर्शियल जो क्रॉप्स होते हैं, वो जो कमर्शियल क्रॉप्स को आप जब सेल करने के लिए जो भी यूटिलाइज करते हैं, वो नेसेसरली वो आपके सॉइल का न्यूट्रिशन को एग्जॉस्ट नहीं करता, ये नॉट नेसेसरी है। आप जस्ट उसको कमर्शियल पर्पज से ग्रो कर रहे हैं, डजेंट मीन कि आपने एग्रीकल्चर को कंजर्व नहीं किया। तो ये एक क्राइटेरिया नहीं है। आप ये बोलो कि अगर सिर्फ उसी चीज का, अ, प्लांटेशन क्रॉप करते हो तब ये एक ऑप्शन हो सकता है, ठीक है ना। तो थर्ड ऑप्शन तो मुझे सही नहीं लग रहा है। सेकंड ऑप्शन तो मेरे ख्याल से दोनों में सही होना चाहिए। तो मतलब अगर मैं टिलेज कम करूं, मैं अगर खुदाई कम करूं, तो खुदाई कम करने से क्या होता है, विंड इरोशन नहीं होगा क्योंकि सॉइल अटैच रहता है लैंड से। सेकंड होगा जो वाटर का इरोशन होता है, रिवराइन इरोशन, जो फ्लड के कारण जो इरोशन हो जाता है वो भी बचा रहेगा क्योंकि सॉइल लूज नहीं रहेगा।
एक और चीज होता है, जैसे ही आपने क्या टिलेज करते हो तो अंदर का जो सरफेस होता है वो एक्सपोज हो जाता है सन के और सॉइल का मॉइस्चर हट जाता है, ठीक है ना। तो मतलब आपके पास तीनों ऑप्शन अगर करेक्ट होता है, आपके पास क्या क्या ऑप्शन मिला, 2 4 5 अगर सही होना चाहिए, मतलब ऑप्शन थर्ड सही होना चाहिए। तो हम लोग इससे रिलेटेड कुछ कंसेप्ट थोड़ा सा और जान लेते हैं, ठीक। तो हमें अगेन एफ ए ओ के साइट में जैसे ही हम लोग जाते हैं कंजर्वेशन एग्रीकल्चर के बारे में जानने के लिए, तो आपको ये दो पिक्चर दिखते हैं और दो पिक्चर में इसने क्लियरली लिखा हुआ है कि हम लोगों को ये पांच क्राइटेरिया को फुलफिल करना है, फाइव थिंग्स टू नो अगर कंजर्वेशन एग्रीकल्चर को फुलफिल करना है तो। तो यहाँ पे जो पिक्चर है देखो, मिनिमम सॉइल डिस्टर्बेंस, तो पहले से ही आपको आंसर मिल गया, एक पिक्चर से आपको आंसर मिल गया कि आपको सॉइल का डिस्टर्ब नहीं करना, मतलब टिलेज नहीं करना है। सेकंड, क्रॉप का रेसिड्यूज को वहीं पे रखना है, ये भी आपका ऑप्शन वहीं पे मिल गया। और थर्ड, इंटरक्रॉपिंग करना है, मतलब एक इमेज से आपको तीनों चीज मिल गया। क्यों इंपॉर्टेंट है आपको समझ आ रहा है? आप जस्ट आपने इमेज देखा हुआ है इसलिए आपने ये आंसर को सॉल्व कर लिया, ठीक है ना। एक और पिक्चर था, इसमें भी इसने ये लिखा है कि मैनुअल एंड मैकेनिकल दोनों दोनों तरीके से अगर हम लोग एग्रीकल्चर करते हैं तो टिलेज होता है और टिलेज होने से सॉइल एक्सपोज हो जाता है। तो आपको फूड सिक्योरिटी मतलब फार्मर्स का फूड सिक्योर करना है as well as better production करवाना है, तो मिनिमम डिस्टर्बेंस का फंडा को आपको यूटिलाइज करना है, ठीक। इसको आप मेंस के आंसर में भी यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक। तो कंजर्वेशन एग्रीकल्चर के बारे में जो टॉपिक्स, जो पॉइंट्स मैंने बताया वो लिखा हुआ है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक और, और कुछ भी कुछ ऑप्शंस हैं जो आपको याद रहना चाहिए, जो अभी इस बार के प्रीलिम्स में आ सकता है। इसमें integrated disease and pest management भी कंजर्वेशन एग्रीकल्चर का पार्ट है। और ये जो क्रॉप के रेसिड्यूज को आप रखते हैं बट बर्न नहीं करना है आपको, ठीक है ना, और ग्रीन मैन्यूर्स को यूज करना है, ये भी कंजर्वेशन एग्रीकल्चर का पार्ट है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आ सकता है फ्यूचर में वो इससे रिलेटेड आ सकता है, ठीक। तो कंजर्वेशन एग्रीकल्चर के लिए हमारे पास ये जो ऑप्शन है वो करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है वाटर कंजर्वेशन इन एग्रीकल्चर, किस तरीके से आप वाटर कंजर्वेशन को प्रिवेंट कर सकते हैं, वाटर कंजर्वेशन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो आप देखिए रिड्यूस और जीरो टिलेज, उसी से रिलेटेड सेम क्वेश्चन आ गया। सेकंड है क्रॉप रेसिड्यूज फील्ड में रह जाने से, ये दोनों ऑप्शन तो करेक्ट होना चाहिए, मतलब वन एंड थ्री आपको पता है, तो एक ये ऑप्शन होता है और ये एक ऑप्शन होता है, मतलब आपको सेकंड स्टेटमेंट भी आपको जानना जरूरी है। तो सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं, applying gypsum before irrigating the field. देखो जिप्सम बहुत फेवरेट है यूपीएससी का। जिप्सम से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आया था यूपीएससी में इससे पहले, जो कैनाल जो जाते हैं उसमें से क्या होता है, कुछ वाटर लीकेज हो जाता है और उसको रिक्लेम करने के लिए, तो देखो क्या है, वाटर जो लीकेज होता है वो साइड साइड के जो सॉइल को खराब कर देता है, सेलिनाइज्ड कर देता है, और उसको रिक्लेम करने के लिए आप जिप्सम का एडिशन करते हैं, ठीक। तो ये क्वेश्चन आया था यूपीएससी में पास्ट ईयर में। तो हम लोग देखते हैं इससे रिलेटेड जिप्सम से थोड़ा सा कंसेप्ट जान लेते हैं, ठीक। तो जिप्सम का काम क्या है और जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला ये है कैल्शियम सल्फेट। ये जो कैल्शियम सल्फेट है ये वाटर को जैसे ही इसको मिलता है वो प्लास्टर से जिप्सम में कन्वर्ट हो जाता है और जैसे ही उसमें से वाटर हटता है वो प्लास्टर में कन्वर्ट हो जाता है। इसका ये प्रॉपर्टी को हम लोग कैसे यूज कर सकते हैं, जैसे आपने फील्ड में जिप्सम डाल दिया, अब क्या है, वाटर ने क्या किया, वाटर अंदर में परकोलेट डाउन हो गया, वाटर अंदर में चला गया, तो वो ऊपर में प्लास्टर टाइप से बन जाता है। जैसे ही आपने जिप्सम से वाटर को हटाया तो ये ऊपर से प्लास्टर बन गया, मतलब अब ये इवेपोरेट होने नहीं देगा, वाटर को इवेपोरेट होने नहीं देगा, तो एक प्लास्टर का काम करता है। फिर आपने क्या किया, वाटर का एडिशन किया, इरिगेशन किया और वो जिप्सम में कन्वर्ट हो गया और वाटर को वो अंदर में परकोलेट कर दिया, ठीक है ना। तो वो एक प्रकार से छानी टाइप का काम कर रहा है, छन्नी जो बोलते हैं हम लोग, ऊपर से पानी आता है और उसको स्टोर करता है और अंदर में कंजर्व करके रख लेता है और ऊपर में वो प्लास्टर का काम कर देता है। तो जिप्सम का ये काम है। एज वेल एज जो कैल्शियम सल्फेट अगर हम लोग इस फॉर्म में अगर किसी प्लांट को देते हैं तो वो ज़्यादा इजीली एब्जॉर्ब होते हैं रादर देन कैल्शियम डिफरेंटली अलग से देते हैं और सल्फर अलग से देते हैं। ये उसी टाइप का कंसेप्ट है जैसे नीम कोटेड यूरिया है, ठीक है ना। तो ये वाला ऑप्शन आपको समझ आ गया। तो हम लोगों को जिप्सम के बारे में कुछ आ, पता तो चल गया, उसके बेसिस पे आप ये फोर्थ जो आंसर है वो करेक्ट होना चाहिए, ये तीनों ऑप्शन जो है वो करेक्ट हैं। फाइन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, यूपीएससी का ये फेवरेट एरिया है। मीथेन एंड शेल गैस से रिलेटेड आपको क्वेश्चन किया है कि कोल बेड मीथेन जो होता है it is the mixture of the propane and butane only. I hate this word only, ठीक है ना, ये दोनों का ही मिक्सचर होता है। क्या किसी नेचर में कोई भी चीज एब्सोल्यूट होती है? हमेशा से एक्सेप्शंस आपको बहुत मिलता है। तो आप क्या किसी और गैस को आने से रोक सकते हैं जब आपका नेचर में ये बना हुआ है तो? तो ये ऑप्शन आपने स्ट्राइक आउट इमीडिएटली कर सकते हैं। एनीवेज, हम लोग इसके बारे में हम लोग को कंसेप्ट जाना है। सेकंड है, in India abundant coal bed methane source exist but so far no shale gas sources are there. अब सपोज यूपीएससी ने फ्रेम किया क्वेश्चन को और उसके बाद निकल गया कि शेल गैस आता है हमारे यहाँ। सपोज उससे पहले कोई शेल गैस नहीं था और उसके बाद शेल गैस का रिसोर्स मिल गया। आप क्या कॉन्फिडेंट होके बोल सकते हो कि इंडिया में कोई शेल गैस नहीं है? आप ये बोल सकते हैं कि बहुत सारे एरिया जैसे यहाँ पे एक्सप्लोर किए हैं वहां पे नहीं है। इट डजेंट मीन कि हमारे पास शेल गैस नहीं है। तो दो एक्सट्रीम स्टेटमेंट, मतलब सीधा से हम लोग ये ऑप्शन पे आ सकते हैं। इवन इफ हम लोगों को तो नॉलेज गेन करना है, तो एलिमिनेशन टेक्निक से तो आपने आंसर तो डायरेक्टली कर दिया इसको, पर हम लोगों को जानना है इससे रिलेटेड कंसेप्ट, क्योंकि शेल गैस और कोल बेड मीथेन बहुत ज़्यादा यूज में न्यूज में रहते हैं। देखो कोल बेड मीथेन क्या होते हैं, ये जो कोल जहाँ पे माइनिंग होती है वहाँ पे जो वहाँ पे गैसेस होते हैं और वो गैसेस मीथेन गैसेस मेनली होते हैं, मेनली होते हैं, ठीक है ना। तो सारे जो माइंस होते हैं दामोदर, कोयल एंड सोन वैली, ये माइंस पे में भी मीथेन होते हैं। पहले क्या होता था, ये गैसेस को हम लोग निकाल के उस पर फायर करके उसको वेस्ट कर देते थे, बट अब उसको यूटिलाइज कर रहे हैं। ये मीथेन गैस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अभी मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ, उसमें डिटेल देख लेंगे। एंड शेल गैस क्या होते हैं, जहाँ पे आ, जहां पे भी पॉकेट्स, जैसे जहां पे भी रॉक्स होते हैं, इम्परमेबल एंड सेमी परमेबल, ये दो रॉक का लेयर की रिक्वायरमेंट होती है। और इनके बीच में अगर ऑर्गेनिक एलिमेंट्स फंस जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं, तो वो बहुत सालों बाद बैक्टीरियल डिकम्पोजिशन के कारण से बन जाते हैं, फ्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं। और वो जो गैस इस में बच जाता है उसको बोलते हैं शेल गैस। मतलब शेल के अंदर जो गैसेस हैं वो शेल गैस। शेल पता है कि क्ले से बनता है, तो क्ले का लेयर शेल बना देता है, शेल उसको इम्परमेबल रॉक बना देता है और उसके नीचे जो फॉसिल फ्यूल्स आपको मिलते हैं। इसके मेन मेन सोर्सेस कहाँ कहाँ पे हैं? एक है Cambay basin, Ganga basin, Assam Arunachal का प्रदेश, ये आसाम आराकान बेसिन भी बोला जाता है। अराकान योमा यहाँ पे है, ईस्टर्न पार्ट में है अराकान योमा, आसाम अराकान बेसिन बोलते हैं। Damodar valley and Gondwana basin, Krishna Godavari basin and Kaveri basin, ये सारे बेसिन्स को आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। एंड ये जो दामोदर कोयल एंड सोन वैली पे जो आपको कोल बेड मीथेन मिल रहे हैं वो भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। अगेन मैं आपको सोर्स दिखाता हूँ, डायरेक्टरेट जनरल ऑफ हाइड्रोकार्बन, ये एक रेगुलेटर है जो कि जितने भी हाइड्रोकार्बन के रिसोर्सेस है उसको रेगुलेट करता है, प्राइसिंग को डिफाइन करता है, ठीक है। इसके थर्ड स्टेटमेंट में ये सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, ठीक। तो हम लोग अगेन ऑथेंटिक रिसोर्सेज का यूज़ कर रहे हैं। ये पिक्चर में आपको ये काफ़ी कुछ क्लियर है, जो वीडियो दिखाऊंगा उसमें काफ़ी कुछ क्लियर हो जाएगा आपको। तो नेचुरल गैस के बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। नेचुरल गैसेस में मेनली मीथेन्स होते हैं और मीथेन का जो केमिकल स्ट्रक्चर है वो इस तरीके का दिखता है। मीथेन का फॉर्मेशन होता है जैसे डेड एनिमल्स, जो सी के प्लांट्स, ग्रासेस, ये सारे अंदर में जाके दब जाते हैं, सेडिमेंट बाय सेडिमेंट लेयर हो जाता है, अंदर से हीट आता है, जियोमॉर्फिक हीट आता है, ऊपर से प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण से उसका कम्प्लीटली कन्वर्शन हो जाता है और वो गैसेस में कन्वर्ट हो जाते हैं। इनका डिकम्पोजिशन होता है बैक्टीरिया से। तो इसके लिए कंडीशन क्या रिक्वायरमेंट होती है कि नीचे में एक सेमी परमेबल रॉक हो, यहाँ पे एक सेमी परमेबल रॉक, ऊपर में एक नॉन परमेबल रॉक हो, इम्परमेबल रॉक हो। तो सेमी परमेबल जैसे रॉक होता है तो उसके नीचे वाटर धीरे धीरे आके एक्यूमुलेट हो जाता है। जो आपका फॉसिल्स में से जो वाटर था वो नीचे जाके एक्यूमुलेट हो गया एंड जो गैसेस हैं वो ऊपर में रह जाता है, ठीक है। तो ये नेचुरल गैसेस, ऑयल तो अपर में लेयर पे होता है वाटर के, तो ये तीन लेयर बन जाता है। तो जहां पे भी एक्सट्रैक्शन होता है ऑयल का, वहां पे अपर लेयर पे ऑटोमेटिकली आपको मिलेगा नेचुरल गैसेस। इसके दो टाइप होते हैं, dry and wet natural gases. Dry में मेनली मीथेन होता है और वेट में मीथेन के साथ प्रोपेन एंड ब्यूटेन वगैरह भी होते हैं, ठीक है ना। दो टाइप के नेचुरल गैसेस समझ आ गए। तो इसके जो लिक्विड नेचुरल गैसेस हैं इसके मल्टीपल यूज हैं।
इसका यूज आपको देखोगे कि आपको जो फर्टिलाइजर, रेफ्रिजरेंट, रेफ्रिजरेंट के लिए यूज होता है और भी मल्टीपल यूजेस हैं। तो इसको जो ये जो नेचुरल गैस जो यहाँ पे मिलता है ऑयल के साथ, उसको हम लोग बोलते हैं conventional type of natural gas, क्योंकि ये नॉर्मल एक्सट्रैक्शन से निकाला जा सकता है। बट कुछ नॉन कन्वेंशनल टाइप के नेचुरल गैसेस होते हैं जिसको बोला जाता है coal bed methane, shale gas, tight and sour gas, ठीक है ना। ये तीन टाइप के अलग अलग गैसेस होती हैं। देखिए टाइट गैसेस वो गैसेस होती हैं जो कि बहुत एक्सट्रीम प्रेशर में एक छोटा सा डिपोजिशन रह गया किसी एरिया पे, उसको हम लोग बोलते हैं टाइट गैस, जिसमें एक्सट्रीम कंप्रेशन पड़ता है। कोल बेड मीथेन कहाँ पे होता है? जहाँ पे कोल माइनिंग होता है वहाँ पे जो गैसेस रहती हैं वो मीथेन होता है और उसका एक्सट्रैक्शन करना कोल बेड मीथेन में आता है। देखो कोल बेड मीथेन जो होता है वो नॉर्मली कोल सिम्स में अवेलेबल होता है। पहले हम लोग उसको ऐसे ही रिलीज कर देते थे, फायर करके जला देते थे, बट अब उसको यूज कर रहे हैं। सेम चीज शेल गैस, जैसे जहां पे आपको कन्वेंशनल नेचुरल गैसेस मिले वहीं पे ही आपको सेम शेल गैस मिल सकते हैं, पास में आपको शेल गैसेस मिल सकते हैं। शेल मतलब ऊपर में क्ले का लेयर है, क्ले का कन्वर्शन हो जाता है तो शेल बन जाता है। शेल के नीचे में जो दबी हुई गैस है उसको हम लोग बोल रहे हैं शेल गैस, ठीक है ना। तो डिफरेंस आपको क्लियरली समझ आ गया, राइट। अब इसका जो एक्सट्रैक्शन होता है जो नेचुरल गैसेस का, वो नॉर्मल जब पेट्रोलियम निकलता है उसके साथ गैसेस निकल रही है, और ये जो गैसेस हैं ये पाइपलाइन के थ्रू आपको एक प्लांट में जाता है जहां पे उसका प्यूरिफिकेशन होगा, और ये गैस को एसोसिएटेड गैस बोला जाता है जो उसके साथ मिलता है। और इसका प्यूरिफिकेशन होने के लिए मल्टीपल प्रोसेस होते हैं, मल्टीपल स्टेजेस होते हैं। इस स्टेज में आपको दिखेगा, देखो कहीं पे वाटर रिमूवल होता है, कहीं पे गैस को रिमूवल किया जाता है, सल्फर डाइऑक्साइड को रिमूवल किया जाता है, और जब प्योर फॉर्म हो जाता है, सारा चीज निकल जाता है, इसके बाद हम लोग उसको ट्रांसपोर्टेशन कर सकते हैं, क्योंकि ये लिक्विफाइड गैस है और लिक्विफाइड गैस को हम लोग ट्रांसपोर्टेशन करना आसान होता है, और इसको बोल रहे हैं हम लोग एलएनजी, लिक्विफाइड नेचुरल गैस, ठीक है ना। यहाँ तक समझ आ गया। अब इसका यूज क्या क्या है? इसका यूज है आप टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए, जहां पे पोलर रीजन पे एंड टेम्परेट रीजन पे टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी के लिए, फ्यूल के लिए, बायोफ्यूल के लिए एंड फर्टिलाइजर के लिए भी यूज होता है, एंड कुछ फ्यूल सेल्स के लिए भी यूज होता है। तो नेचुरल गैसेस का आपको यूज पता चल गया। और ये जो शेल गैस का एक्सट्रैक्शन कैसे होता है, ये जो यहाँ से एक ड्रिलिंग होता है, ड्रिलिंग करके यहाँ पे पानी का छोटे-छोटे पंप होते हैं जो कि फ्रैक्चरिंग करते हैं, ये शेल पे फ्रैक्चरिंग करते हैं। और ये जब पानी इसके पोर्स में अंदर में चला जाता है तो क्या होता है, गैसेस जो उसमें इसके जो पोर्स में जो स्टक हो गए हैं वो रिलीज हो जाते हैं, वो पाइप के थ्रू वापस आ जाते हैं। तो ये इसको बोला जाता है हाइड्रोलिक फ्रैक्चरिंग। और इसके कारण से ही ये जो गैसेस हैं एस्केप कर पाती है, क्योंकि वाटर के प्रॉपर्टी होता है कि वो छोटे-छोटे क्रैक्स के अंदर में निकल जाता है। इसके लिए हाई टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट होती है और काफी ज्यादा एक्सपर्टाइज की रिक्वायरमेंट होती है, जो कि नॉर्मली डेवलपिंग कंट्रीज में इतना नहीं होता, इसलिए इकोनॉमिकली वायबल उतना नहीं होता।
यहाँ पे एक और चीज रिक्वायरमेंट होती है, जैसे वाटर अगर अंदर में पेनिट्रेट कर सके और वहाँ से गैसेस को एस्केप करवा सके, इसके लिए वाटर का सरफेस टेंशन को जब फोर्सफुली मींस आर्टिफिशियली उसका सरफेस टेंशन को इंक्रीज किया जाता है। और ये कैसे इंक्रीज होता है वो आगे के स्लाइड्स में पता चलेगा, और क्या डालने पर वो इंक्रीज हो जाता है और कहाँ पे हम लोग को कुछ सीड्स की रिक्वायरमेंट होती है। तो कुछ ये नेचुरल गैसेस जो हैं ये less green house gas emit करते हैं, तो इसलिए लेस पोल्यूटेंट होता है एज कंपेयर टू जो कोल से जो एमिट होता है। तो कोल बेड मीथेन जो होता है वो ज़्यादा अच्छे है इन्वायरमेंट के हिसाब से एज कंपेयर टू कोल, ठीक है ना। बट इसमें प्रॉब्लम क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड में जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है वो एज कंपेयर टू मीथेन काफी कम है। इनफैक्ट मीथेन का करीब टेन टाइम्स से भी ज्यादा ग्रीन हाउस इफेक्ट है। तो एक मिलीग्राम, एक क्यूबिक मीटर का अगर हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड लें, वही मीथेन का लें, तो मीथेन का इफेक्ट ज्यादा है, मतलब वो हीट को ज्यादा एब्जॉर्ब करता है, ठीक है ना। तो ये जो गैसेस हैं ये डेंजरस हैं। रीजन ये है क्योंकि ये एस्केप अगर कर जाती हैं तो हमारे एनवायरनमेंट को हार्म करता है और क्लाइमेट चेंज जैसे समस्या आती है, ठीक है ना। नेक्स्ट है जो शेल गैसेस के रिसोर्स के हिसाब से सबसे ज्यादा जो रिसोर्स है वो है चाइना के पास, फिर Argentina, Algeria and USA. India के पास भी कुछ रिसोर्सेस हैं, ठीक है ना। ये शेल गैस जो है टेक्निकली रिकवरेबल है, और भी हमारे पास गैसेस हो सकते हैं जो कि रिकवरेबल नहीं है, ठीक। इंडिया में जो रिसोर्स है, नीति आयोग का डेटा को मैं रिफर कर रहा हूं, इससे पहले का भी जो आपको जो डेटाबेस दिखा वो नीति आयोग का था, ये वाला जो स्टेट था ये नीति आयोग का था, और इसको भी मैं नीति आयोग के डॉक्यूमेंट से मैं डायरेक्टली रिफर कर रहा हूँ। तो नीति आयोग के डॉक्यूमेंट के हिसाब से इतने सारे बेसिन्स हैं हमारे पास शेल गैस के, जो हम लोगों ने ओएनजीसी को दिया हुआ है, अलग-अलग कंपनीज को दिया हुआ है, ठीक। तो ऑप्शंस देखिए, दोनों एक्सट्रीम स्टेटमेंट थे, ऑप्शन का ये जो डी ऑप्शन है डेफिनेटली इनकरेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, which of the following of India are shale gas resources found? Cambay basin, Kaveri basin, Krishna and Godavari basin. आपको याद होगा तीनों ही बेसिन थे, मैंने बोला था तीनों को याद रखिए। तो इसके हिसाब से आपको डायरेक्टली आंसर डिराइव होता है डी वन टू एंड थ्री। पता है तो बनेगा, नहीं पता है तो नहीं बनेगा, ठीक। तो ये क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट है ग्वार, क्लस्टर बीन जिसको बोलते हैं, ये as a vegetable and animal feed के लिए यूज होता है और इसका सिग्निफिकेंस क्या है, रिसेंट, रिसेंट डेवलपमेंट के कारण से इसका सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। देखिए ग्वार ऐसा वेजिटेशन था जिसको लोग खाना भी नहीं चाहते थे, रीजन उसको ग्वार से गवार बन गया था, छत्तीसगढ़ एमपी में उसको गवार बोलने लग गए थे। रीजन क्या है कि वो उतना टेस्ट का सब्जी नहीं होता था। तो अब ये गवार बन गया है चतुर, तो भोपाल में उसको अभी चतुरफली भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये जो ग्वार है इसका यूज हम लोग को पता चल गया है और यूज होने के कारण से इसका जो प्राइस है वो स्काई रॉकेट हो चुका है। तो हम लोग देखते हैं इसका यूज क्या-क्या हो सकता है। ऑप्शंस में क्या है, बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक्स बनाने के लिए, ओके। सेकंड है शेल गैस का एक्सप्लोरेशन के लिए, थर्ड है एंटीहिस्टामिन्स के लिए यूज होता है, and fourth is the biodiesel का रिसोर्स होता है। अगेन इसके बारे में अगर पता है तो बनेगा, नहीं पता है तो नहीं बनेगा, ठीक है ना। जब ये जब ये क्वेश्चन आया था इससे पहले मैंने इसको प्रेडिक्शन किया था कि ये क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि ये बहुत छोटा चीज है पर इसका बड़ा यूटिलाइजेशन है। वो शक्तिमान वाला है ना, छोटी बातें पर मोटी बातें, वैसे टाइप का है, ठीक है ना। नीम कोटेड यूरिया, बायो टॉयलेट्स, वो जो आपको ऑयल जेपर, ये सारे छोटे इंटरवेंशंस हैं और बड़े आउटपुट्स हैं। जिप्सम, ये छोटे इंटरवेंशन इकोनॉमिकली जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं इनके लिए छोटे इनपुट्स हैं, बट इसका जो इम्प्लीकेशन है वो लार्जर है, ठीक है ना। देखो जो क्रॉप रेसिड्यूज वाला जब याद आया था, तो क्रॉप रेसिड्यूज को बर्निंग करने से क्या होता था, क्लाइमेट का प्रॉब्लम आता था। क्रॉप रेसिड्यूज को ले जाके कहीं पर डंप करने पे अननेसेसरी फार्मर्स का जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वो बढ़ जाता था। उससे अच्छा वहीं रहने दो तो दोनों फायदा हो जाता, कंपोस्ट भी बन गया, रिटेंशन भी हो गया। तो ये छोटा इनपुट से आपको समझ आ रहा है ना कि कितना बेनिफिट हो रहा है। वैसे यहाँ पे आपको ये जो ग्वार जो है क्लस्टर बिन से आपको कितना बड़ा बेनिफिट मिलेगा ये आपको दिखेगा। तो हम लोग देखते हैं ग्वार के बारे में। ये जो उसको देख के आपको समझ आ जाएगा कि क्या होता है वेजिटेशन। तो ग्वार के जो सीड्स होते हैं उसमें एंडोस्पर्म होते हैं, उसमें से उसमें जो इसमें से जो पाउडर निकलता है उसको वाटर में हम लोग मिला देते हैं तो वाटर का सरफेस टेंशन बढ़ जाता है, वाटर थोड़ा सा थिकी हो जाता है, स्टिकी हो जाता है। और उसको और ये जो प्रॉपर्टी है, जो ग्वारगम का जो पाउडर का जो प्रॉपर्टी है, उसको हम लोग कॉस्मेटिक्स, ड्रग्स, टेक्सटाइल, पेपर्स, ये सब के लिए यूज करते हैं, ठीक है ना। तो ये जो प्रॉपर्टी है, ये मैंने जैसे दिखाया ना आपको हाइड्रोलिक फ्रैक्चर वाला जो दिखाया था, जब वाटर को जब फ्रैक्चर करवाते हैं तो वाटर में उतना पावर नहीं होता क्योंकि वाटर का सरफेस टेंशन कम होता है। अगर वही चीज मैंने ग्वार को डाल दिया उसके साथ तो शेल गैस का एक्सप्लोरेशन बहुत आसान हो जाता है, ईजी हो जाता है, ठीक है ना। तो ये बेनिफिट्स, ये जो ग्वार है उसका बेनिफिट वो शेल गैस के एक्सप्लोरेशन में आता है, इसलिए ग्वार से रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे, ठीक है ना। तो ग्वार से रिलेटेड ये सेमी एरिड रीजन पे होता है, ये लेग्यूम क्रॉप्स है। अब देखो लेग्यूमिनस है तो मतलब नाइट्रोजन को इंश्योर करेगा सॉइल में, ये भी एक बेनिफिट है। नाइट्रोजन को फिक्सेशन करके देगा, इजंट इट, ये नहीं करेगा पर करवाएगा, ठीक। तो सॉइल को रिप्लेनिश करने का भी ऑप्शन हो जाता है, तो इतना सारे एडवांटेजेस मिल रहे हैं हम लोगों को। तो इसके हिसाब से हम लोगों का डायरेक्ट ऑप्शन है option two, the gum made from its seeds is used in the extraction of the shale gas, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। Given below are the name of the four energy crops. ये चारों जो एनर्जी क्रॉप्स है ये न्यूज में थे।
इसमें से वो पूछा है कि कौन सा एथेनॉल के लिए यूज होता है। जट्रोफा, मेज, पंगैमिया, सनफ्लावर। आपको पता होगा कि ये दोनों हम लोग फ्यूल के कंसेप्ट में यूज करते हैं, आपको याद होगा। जट्रोफा तो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है। तो एथेनॉल के बारे में पहले समझते हैं। एथेनॉल का ब्लेंडिंग करते हैं। एथेनॉल का ब्लेंडिंग और एथेनॉल का सोर्स क्या है, वो होता है हमारे पास जितने मेज क्रॉप्स जो होते हैं उसको हम लोग फर्मेंटेशन करते हैं तो क्या बन जाता है, ये एथेनॉल में कन्वर्ट हो जाता है एक प्रॉपर टेम्परेचर को मेंटेन करने पर। और एट द सेम टाइम ये जो एथेनॉल का ब्लेंडिंग करने से जो गैसोलीन के कंपैरिजन में इसमें ग्रीन हाउस गैस का एमिशन कम होता है, सल्फर डाइऑक्साइड का एमिशन कम होता है, ठीक है ना। तो एथेनॉल ब्लेंडिंग बहुत एडवांटेजेस है, इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, मेज से, मेज से हम लोग एथेनॉल निकाल के उसको ब्लेंडिंग कर रहे हैं। पर एथेनॉल का ओनली वो सोर्स नहीं है। एथेनॉल का जो आपका ये जो फॉर्मूला है, केमिकल फॉर्मूला आपको ये दिख गया, इसको शुगर केन से, व्हीट से भी निकाल सकते हैं। शुगर केन के जो मोलेसेस होते हैं उससे हम लोग इसको निकाल सकते हैं, ठीक है ना। और एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम हम लोग का 2003 से स्टार्ट हुआ था और अलग-अलग लेवल पे अलग-अलग स्टेट में ब्लेंडिंग होता है। हम लोगों ने टारगेट किया है कि हम लोग किसी तरीके से ट्वेंटी नाइनटीन तक टेन परसेंट एथेनॉल ब्लेंडिंग करेंगे, जो कि सारे स्टेट के लिए मैंडेटरी हो गया। तो एथेनॉल ब्लेंडिंग के लिए हमारे पास तीन चार ऑप्शन है, शुगर केन, शुगर से यूज़ करना या क्रॉप से जो सीरियल्स क्रॉप्स हैं उससे निकालना, या तो आपका जो साइक्लोन में डैमेज हो जाते हैं जो फूड ग्रेन्स होते हैं उसको आपको यूटिलाइज करना। तो इंडिया के नेशनल बायोफ्यूल पॉलिसी में 2018 में हम लोगों ने डिसाइड किया था कि 2022 तक 10% का एथेनॉल का ब्लेंडिंग करेंगे और 2030 तक 20% का ब्लेंडिंग करेंगे और 2030 तक हम लोगों को 5% बायोफ्यूल को एडिशन करना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे डिफरेंस है, देखो एक बायोफ्यूल का एडिशन करना है और एक एथेनॉल का ब्लेंडिंग करना है, दोनों में आपको डिफरेंस पता लगाना चाहिए। हम लोग देख लेते हैं क्या डिफरेंस है। पहले ब्रिक्स कंट्रीज जो है उन लोगों ने एथेनॉल ब्लेंडिंग पे कितना काम किया। हम लोग तो 10% अभी 2019 से कर रहे हैं, सारे स्टेट्स को मैंडेटरी बोल दिया। बट देखो ब्राजील ऑलरेडी 100% अराउंड 80 टू 90% ऑलरेडी वो यूज कर रहा है बायोफ्यूल को ओनली, क्योंकि उसके पास देखो शुगर बहुत ज़्यादा होता है उसके पास, तो इसलिए वो उसको काफ़ी अच्छे से यूज, यूज़ कर रहा है एथेनॉल ब्लेंडिंग के लिए, बायोफ्यूल के लिए, दोनों चीज़ के लिए यूज़ कर रहा है, ठीक है ना। तो ब्रिक्स कंट्रीज में जब ब्राजील इतना अच्छा काम कर सकता है डेवलपिंग कंट्रीज में, तो हम लोग क्यों नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग काफ़ी पीछे हैं उसमें। तो क्वेश्चन जो था जो एथेनॉल ब्लेंडिंग के लिए जो यूज होना चाहिए that is maize, maize cultivation से आपको एथेनॉल मिलता है। अगर शुगर केन होता तो शुगर केन भी इसका ऑप्शन होता। और ये जट्रोफा जो है ये बायोफ्यूल के लिए यूज होता है एक्चुअल में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो होता है, अदर देन जट्रोफा जो पोंगामिया पिनाटा जो है काफी न्यूज में था उस समय, बायोडीजल के लिए यूज हो सकता है। इसका पर्पस क्या है और इसका क्या इम्प्लीकेशन है हम लोग देख लेते हैं। पहला उसने लिखा है कि एरिड रीजन में होता है और second half of the oleic acid जो होता है इसका जो सीड्स में होता है, जो आधा पोर्शन होता है उसमें ओलिक एसिड होता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड सुना होगा, ये ओमेगा नाइन फैटी एसिड है जो कि आपके हेल्थ के लिए एवोकेडो वगैरह में मिलता है, जो आपके हेल्थ के लिए काफी अच्छा होता है। तो इसका ऑप्शंस में आपको देखिए ये दो ऑप्शन दिया है इसमें। देखिए पहले आपको जानना पड़ेगा ये पोंगामिया है क्या, नाम से ही कुछ अजीब सा लग रहा है। तो पोंगामिया एक्चुअली एरिड रीजन का जो ये प्लांट है। इसके फ्लावर्स जो होते हैं ये बहुत ब्यूटीफुल होते हैं, काफ़ी फ्रेग्रेंस होता है इसमें, और इसका जो जो सीड्स होते हैं उसमें अराउंड 25 टू 40% लिपिड कंटेंट में ओलिक एसिड होता है। मतलब ये जो सेकंड स्टेटमेंट था वो तो करेक्ट होना चाहिए। ये एज अ विंड बैरियर का भी काम करता है। देखो एरिड रीजन में क्या होता है, विंड स्टॉर्म आता है जिसके कारण से सॉइल इरोशन होता है, तो उसको रोकने का काम करता है ये, ठीक है ना, पोंगामिया पिनाटा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है जो जट्रोफा से रिलेटेड जो था, जट्रोफा का कल्टीवेशन भी आपको बायोडीजल के लिए यूज होता है। बहुत फेमस जट्रोफा है पूरे वर्ल्ड लेवल पे कि इसको किस तरीके से हम लोग बायोडीजल बना सकते हैं। इसका इंप्लीकेशन आपको यहाँ पे लिखा हुआ है। तो हमारे बायोफ्यूल पॉलिसी में कुछ और चीजें लिखी हुई है। देखो फर्स्ट जनरेशन में इसके मल्टीपल जनरेशन चलते हैं। फर्स्ट जनरेशन में हम लोग इसको यूज करना था, जो फूड जो क्रॉप्स थे, जो मेज क्रॉप्स थे, जो उसी को ही यूज करके हम लोगों को बायोफ्यूल बनाना था। फर्स्ट लेवल पे हम लोगों का ये काम था। तो सेकंड जनरेशन में ये जो काम था हम लोगों का थोड़ा सा एडवांस किया, तो हम लोग फूड क्रॉप्स को ना यूज करके जट्रोफा टाइप का कुछ नॉन एडिबल सीड्स को हम लोग यूज कर रहे थे बायोफ्यूल के मैन्युफैक्चरिंग के लिए। और थर्ड लेवल पे जो हम लोग यूज करने वाले हैं दैट इज एल्गीज। एल्गीज के यूज से हम लोग बायोफ्यूल और एथेनॉल का ब्लेंडिंग करने वाले हैं, जो जेट फ्यूल के लिए भी यूज होगा। एंड फोर्थ जो हम लोग करेंगे वो होगा कार्बन निगेटिव सोर्सेस से। मतलब अभी तक देखिए एग्रीकल्चर से सपोज आपका, आपने बोला कि एग्रीकल्चर से जो प्लांट होते हैं वो ग्रीन हाउस गैस एमिट करते हैं, इसके कारण से agriculture is good, but effectively कितना हुआ है एग्रीकल्चर की करने से, टिलेज वगैरह करने से ग्रीन हाउस गैस कितने एमिट हुए और उसके प्लांट ने कितना ग्रीन हाउस गैस को स्टोर किया, ये दोनों का जो रेशियो है उससे आप बोलते हैं ये कार्बन न्यूट्रल है, कार्बन निगेटिव है कि कार्बन पॉजिटिव है। जैसे आप थर्मल पावर प्लांट, ये कार्बन पॉजिटिव है, बट अगर आपने ग्रीन ये जो दिल्ली का मेट्रो है जिसको हम लोग ग्रीन मेट्रो बोलते हैं, तो वो क्या है कि ऑलमोस्ट कार्बन न्यूट्रल की कंडीशन में है। तो हम कार्बन न्यूट्रल नहीं, मतलब लेस एनर्जी को यूटिलाइज करता है। तो हम लोग कार्बन जीरो बिल्डिंग बोलते हैं, जिसमें क्या होता है ऊपर में सोलर पैनल लगे रहते हैं और सोलर पैनल से इतना एनर्जी जनरेट होता है जितना उस बिल्डिंग में यूज होता है, तो अल्टीमेटली वो कार्बन न्यूट्रल हो गया। अगर by the way solar panel ने उस बिल्डिंग में जितना यूज होता है उससे ज्यादा अगर जनरेट कर रहा है तो वो कार्बन निगेटिव, मतलब वो इतना कार्बन को स्टोर कर रहा है, इजंट इट। तो ये जो वही चीज को कंसेप्ट को यूज करना है, जब बायोफ्यूल आप जब बनाते हैं तो स्टार्टिंग फ्रॉम एग्रीकल्चर से लेकर लास्ट प्रोडक्शन तक जितना ग्रीन हाउस गैस एमिट हुआ और उसको उसका जो इफेक्टिव और उसको बर्न करने से जितना गैसेस निकलती है और जितना उसका कार्बन स्टोर हुआ during this process, carbon store जितना हुआ जो प्लांटेशन लगाने से, ये दोनों का रेशियो कार्बन निगेटिव करने का फोर्थ जनरेशन में हमारा टारगेट है, ठीक है ना। तो आपको समझ आ गया होगा कि फोर्थ जनरेशन में हमारा क्या टारगेट है। तो थर्ड जनरेशन में एल्गी था। इसका एडवांटेज क्या होता है बायोफ्यूल का, देखो सबसे पहले तो इसका सल्फर जो कंटेंट होता है कम होता है, तो एसिड रेन कम होगा, एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, रूरल लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है, आप उसको फार्मर से लिंक कर देते हैं, टॉक्सिक बायोडिग्रेडेबल होता है, ऑर्गेनिक है, एंड रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स है ये, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग जो पढ़े थे पोंगामिया पिनाटा से रिलेटेड, तो इसमें ये दो ऑप्शन जो दिख रहा है, जिसमें दोनों ही ऑप्शन आपको सही लग रहा है कि एरिड रीजन में भी होता है और इसके जो सीड्स को हम लोग ओलिक एसिड में यूज कर रहे हैं, ठीक। अगला जो इससे रिलेटेड मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि directorate general of foreign trade है, ठीक है ना, डीजीएफटी, ये क्या, इसने क्या किया है कि हम लोग इसको रेस्ट्रिक्टेड कमोडिटी में डाल दिए हैं। इसके कारण से हम लोग जब भी इसका इंपोर्ट करेंगे तो उसका लाइसेंस की रिक्वायरमेंट होगी। इससे बेनिफिट क्या होगा, आप लोकल फार्मर से ऐसे सीड्स को खरीदेंगे। अदरवाइज अगर आप अगेन दूसरे पे, दूसरे कंट्री पे डिपेंडेंसी ले आए तो बायोफ्यूल का मतलब क्या हुआ, आप बायोफ्यूल को भी इंपोर्ट कर रहे हो और इसके बाद आपने ये जो कोल एंड पेट्रोलियम इसको भी इंपोर्ट कर रहे हो। ये वही टाइप का चीज़ है जैसे सोलर पैनल को हम लोगों ने यूएस से इंपोर्ट एंड चाइना से इंपोर्ट करने के लिए हम लोग रेस्ट्रिक्शन लगा के रखे हैं, ये उसी टाइप का है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन जो है that is algae based biofuels. देख रहे हो आपको एक एक स्टेज पे एक एक क्वेश्चन मिलते जा रहा है, ठीक है। जट्रोफा पे आ चुका है, पोंगामिया पिनाटा पे आ चुका है, एंड uh, और भी हम लोगों ने शुगर केन से रिलेटेड हम लोग किस तरीके से बायोफ्यूल बना सकते हैं उस पर क्वेश्चन आ चुका है, एथेनॉल, एथेनॉल ब्लेंडिंग पे आ चुका है। एल्गिस बेस्ड बायोफ्यूल से कैसे होता है, इसमें तीन स्टेटमेंट दिया गया है कि ये सी में ही होता है, again sea only, so only word मुझे पसंद नहीं है। थर्ड है, सेकंड है setting up of the level, जो कि देखो बायो टेक्नोलॉजी के लिए डेवलपिंग कंट्रीज पे उतना रिसोर्सेज भी नहीं है, उतना पैसा भी नहीं है और उतना एक्सपर्टाइज नहीं है, ठीक है ना। तो ये प्रॉब्लम तो सही लग रहा है जो सेकंड स्टेटमेंट लिखा है कि इसमें आप एलजी से अगर निकालना चाहते हो being a democratic, being a developing country, तो आपको उस लेवल का एक्सपर्टाइज एंड उस लेवल का पैसा डालना पड़ेगा। थर्ड है इकोनॉमिकली वायबल प्रोडक्शन। तो ये दो चीज़ें आपको जो दिखता है ये रियल में प्रॉब्लम दिखता है, जिसके कारण से हमारे पास ये लिमिटेशंस होते हैं डेवलपिंग कंट्रीज में एल्गी बेस्ड फ्यूल के लिए। तो सेकंड एंड थर्ड स्टेटमेंट तो करेक्ट लग रहा है और फर्स्ट स्टेटमेंट आपको लॉजिकली गलत लग रहा है, पर आप देखते हैं कि हम लोग थोड़ा सा इसमें डिटेल में जाते हैं। तो एल्गी बेस्ड आपको थर्ड जनरेशन का पता है कि एल्गी बेस्ड थर्ड जनरेशन का टाइम है, पे बायोफ्यूल का हमारा टारगेट है। और ये क्या होता है, आपको एल्गी से जब प्रोडक्शन करना है तो एक, एक तो आपको स्पेसिफिक स्पीसीज को आपको खोजना पड़ेगा जो कि ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करता है, है ना। तो पहले तो वो काम करना पड़ेगा, पहले एल्गी को खोजो। अगर वैसे एल्गी नहीं है तो उसको बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू वैसा एल्गी बनाओ जो कि ज़्यादा फोटोसिंथेसिस करे।
अब एल्गीज हैं तो वाटर का कंजर्वेशन, वाटर रिक्वायरमेंट होगी, बहुत ज़्यादा वाटर की रिक्वायरमेंट होगी, आप वाटर डालेंगे, न्यूट्रिएंट्स डालेंगे तो एल्गीज होंगे। अब आपको वैसे बनाना है कि वाटर भी कम ले, न्यूट्रिएंट भी कम ले, पर वो ज़्यादा आउटपुट दे, आपको तो वही चाहिए। तो इसके लिए आपको किसी ना किसी तरीके से बायोटेक्नोलॉजी को यूज़ करना है। और बायोटेक्नोलॉजी को आपको पता है कि आप यूज़ करने के लिए आपको लॉन्ग टर्म का रिसर्च चाहिए रहता है, उस लेवल का एक्सपर्टाइज चाहिए, उस लेवल का ट्रायल फील्ड चाहिए और उस लेवल का आपको क्लियरेंस मिलना जरूरी है इन्वायरमेंट से। इसलिए क्या है, इसके लिए इन्वायरमेंटल एंड सोशल कंसर्न भी है कि कल के दिन हम लोग ये ओपन ओशन में चला गया, बाय the way हम लोगों ने हाइब्रिड टाइप का बनाया और ओपन ओशन में चला गया तो पूरा का पूरा ओशन डिस्ट्रॉय हो सकता है, बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। वैसे ही हम लोग का लैंड में भी प्रॉब्लम हो सकता है, इसलिए इसके इन्वायरमेंटल एंड सोशल कंसर्न बहुत सारे हैं, ठीक है ना। सोशल कंसर्न में ऐसे भी कंसर्न्स आते हैं कि आपके जो फार्मर्स हैं जो जट्रोफा बना रहे हैं या जो शुगर केन के लिए जो काम कर रहे हैं, उनको आपको ट्रेंड करना और उनको अवेयर करना कि आपको इतने ही लिमिटेड फील्ड पे यूज़ करना है, ये बहुत चैलेंजिंग है, इसलिए इसमें ये सब कंसर्न है। तो ये जो सेकंड स्टेटमेंट है इसमें इन्वायरमेंटल एंड सोशल कंसर्न है, और जो सेकंड थर्ड स्टेटमेंट, थर्ड स्टेटमेंट में इकोलॉजिकल एंड सोशल कंसर्न है, एंड सेकंड स्टेटमेंट में जो है एक्सपर्टाइज टेक्नोलॉजी, ये दोनों करेक्ट है, इसलिए option B is correct answer, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Recently there has been a concern over the short supply of the group of elements called rare earth metals. हम लोग को नाम से लगता है कि रेयर अर्थ मेटल्स मतलब रेयरली मिलते होंगे अर्थ मेटल्स को, बट ऐसा नहीं है। एक्चुअली ये जब भी मिलते हैं ये कॉम्बिनेशन में मिलते हैं। टोटल 17 एलिमेंट्स होते हैं रेयर अर्थ एलिमेंट्स मेटल्स में, और ये हमेशा कॉम्बिनेशन में मिलते हैं और इनको निकालना, सेपरेट करना मुश्किल होता है। जैसे आयरन ओर से आप आयरन को सेपरेट करते हो तो ईजी होता है, पर अगर आप ये सारे मेटल्स को एक साथ सेपरेट करो तो डिफिकल्ट होता है। तो इससे क्वेश्चन है कि चाइना इज द, ये चाइना जो है ये एक्सपोर्टर है और ये इंपोज कर दिया है रेस्ट्रिक्शन अभी इसका एक्सपोर्ट करने पे। सेकंड है other than China and Australia, Canada, Chile, these elements are not found in any country. Again, this not found. कैसे नहीं हो सकता, दूसरे कंट्रीज में हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकता है, इसमें रिसोर्सेज पता नहीं है, नॉट फाउंड आप नहीं बोल सकते। तो सेकंड स्टेटमेंट जहां जहां पे आप, आप तो उसको इसी समय रॉन्ग कर दीजिए। अब बचता है ए एंड सी। अब यहाँ पे रीड, रिवाइज एंड रिवाइज का कंसेप्ट आता है, ठीक है। Rare earth metals are essential for the manufacturing of the various kinds of electronic items से रिलेटेड। अगर ये आपको पता है तो बनेगा, नहीं पता है तो नहीं बनेगा। मतलब आपके पास ए और सी का ऑप्शन है, अगर ये थर्ड स्टेटमेंट आपको नहीं पता है तो बेटर स्किप करिए ऑप्शन को, ठीक। तो फर्स्ट एंड थर्ड जो ऑप्शन है इसमें, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं, ठीक है ना। ये क्या है, रेयर अर्थ एलिमेंट्स क्या होते हैं इसके बारे में थोड़ा सा देखते हैं। देखो ये जो आपको पीरियोडिक टेबल में ये जो ऑरेंज कलर में दिख रहे हैं ये रेयर अर्थ एलिमेंट्स है, 17 केमिकल एलिमेंट्स हैं, और चाइना में 90% इसका प्रोडक्शन होता है और सब 97% इसके रिजर्व्स हैं। तो डेफिनेटली चाइना कभी भी इस पे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करवा सकता है और इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट के लिए ये डिजास्टर्स हो सकता है। इसलिए जब यूएस के साथ ट्रेड वॉर हुआ था तो चाइना ने धमकी दिया था कि चाइना यूएस को ये एक्सपोर्ट करना बंद कर देगा। तो अगर एक्सपोर्ट नहीं होगा तो ये जितने भी टाइप के जो इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स हैं वो नहीं मिलेंगे। सेम चीज़ जापान के साथ हुआ था, चाइना और जापान, जापान के लिए थ्रेटनिंग कंडीशन हो गया था चाइना जब एक्सपोर्ट करना मना कर दिया था। तो इंडिया भी एक प्रोड्यूसर है पर चाइना के कंपैरिजन में बहुत कम है, ठीक है ना। तो रेयर अर्थ मेटल का यूज़ कहाँ कहाँ हो सकता है? देखो हम लोग स्विच कर रहे हैं सोलर पैनल्स पे, और सोलर पैनल्स के लिए आपको चाहिए बैटरी, और रिचार्जेबल बैटरीज मतलब इसका यूज़ होता है इसी चीज़ में, मतलब रेयर अर्थ एलिमेंट्स का यूज़ होता है। सेकंड चीज, आप क्या स्विच कर रहे हैं, आप एलईडीज पर स्विच कर रहे हैं, और एलईडीज का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है that is rare earth elements. Third, water purification, Ganga को ठीक करना, ये सब के लिए रेयर अर्थ एलिमेंट की रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा इतने सारे कंप्यूटर मेमोरी चिप्स जो होते हैं, माइक्रो चिप्स वगैरह होते हैं, सारे में ये अर्थ मेटल्स रिक्वायरमेंट होता है। तो मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के लिए हम लोग को रेयर अर्थ मेटल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक। क्वेश्चंस अभी भी आ सकते हैं, बहुत पोटेंशियल है इसमें से क्वेश्चन आने के, मेंस एंड प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ सकते हैं। ग्लोबल रेयर अर्थ का रिजर्व को देखिए चाइना में बहुत ज्यादा है और बाकी में काफी कम है, ठीक। तो इस हिसाब से ऑप्शन कौन सा करेक्ट होना चाहिए? तो आपको ये पता है कि फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है and third statement is correct, तो इसके हिसाब से आपका क्या ऑप्शन होना चाहिए, दैट इज सी, ठीक। अगला क्वेश्चन क्या है, माइनर मिनरल्स इन इंडिया, है ना, इसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट दिए हैं। माइनर मिनरल्स जैसे सैंड जो होते हैं वो एक कंट्री में जो लॉ होता है उसी के हिसाब से वो चलता है, उसी के हिसाब से काम करता है। सेकंड है स्टेट गवर्नमेंट का पावर होता है माइनिंग लिस्ट को देने का और वो रूल को फ्रेम कर सकता है, but with the permission of the central government लिखा है। थर्ड स्टेटमेंट जो है इसका इलीगल माइनिंग के ऊपर में कंट्रोल स्टेट गवर्नमेंट का होता है। तो इसका पहले स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड हम लोग फैक्ट्स जान लेते हैं। माइंस एंड मिनरल्स का जो एक्ट है, ठीक है ना, इसमें यह बोला गया कि स्टेट को बहुत ज़्यादा राइट्स होते हैं इसमें, मतलब ऑलमोस्ट स्टेट को सारे ही राइट्स हैं जो माइनर मिनरल्स पे होते हैं, और except some of the minerals जो कि फर्स्ट शेड्यूल ऑफ द 1957 के एक्ट में लिखे हैं, जिसमें कौन कौन से आते हैं, iron ore, bauxite, copper, lead, precious stones, zinc and gold, इसको छोड़ के बाकी सारे के लिए स्टेट गवर्नमेंट ही रूल फ्रेम करती है। इलीगल माइनिंग से भी रूल रिलेटेड सारा स्टेट गवर्नमेंट रूल फ्रेम करती है। तो इसके हिसाब से आपका ऑप्शन जो होता है ए वन एंड थ्री करेक्ट होता है। सैंड वहाँ का जो लॉ है उसके हिसाब से काम होता है, एंड सेकंड इलीगल माइनिंग को प्रिवेंट करने का स्टेट गवर्नमेंट को रूल है। सेकंड स्टेटमेंट गलत है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर वो पावर नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट उस पर लॉ नहीं बनाती है। तो इससे रिलेटेड डिटेल में यहाँ पे लिखा हुआ है, आप थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, state government do not have the power to auction non coal mines. Again वही स्टेटमेंट को घुमा फिरा के सेकंड क्वेश्चन में दे दिया गया है। सेकंड है Andhra Pradesh and Jharkhand do not have gold mines. ये डू नॉट हैव कैसे हो सकता है? आपको पता होगा कि झारखंड में सारे माइंस हैं, तो कोई भी चीज़ आंख बंद करके आप यूरेनियम से लेके गोल्ड से लेके हर एक चीज़ है, सारा चीज़ झारखंड में है, ठीक है ना। तो डू नॉट हैव नहीं बोल सकते। सेकंड, कर्नाटका में गोल्ड माइंस है तो बगल में आंध्र प्रदेश है, तो वहां पे तो हो ही सकता है, तो ये नॉट हैव तो बोल नहीं सकते directly. Rajasthan has iron ore mines, ये हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है, कॉपर मिलता है वहां पे, तो चांसेस हैं। तो आपके पास लॉजिकल, लॉजिकली आपने टू को आपने जैसे ही रॉन्ग करते हो, ये दोनों तो ऑप्शन खत्म हो जाता है। फिर रीड रिवाइज एंड रिवाइज का कंसेप्ट होता है। अगर आपने लास्ट ईयर का थोड़ा बहुत क्वेश्चन सॉल्व किया तो इसमें स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड आपको समझ आ जाएगा कि स्टेट गवर्नमेंट को पावर होता है, मतलब ये स्टेटमेंट गलत है, तो ऑप्शन क्या सही बचा आपके पास, ठीक। तो ऑप्शन के हिसाब से आपके पास ऑप्शन का थ्री जो है वो करेक्ट है, ठीक। तो इसमें इससे रिलेटेड आपको थोड़ा सा और मैं जान दिखा देता हूं कि गोल्ड जो माइंस होते हैं, ये तीन माइंस हैं जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में होते हैं। कर्नाटका का हट्टी एंड अट्टी माइन, देखो कोलार गोल्ड माइंस में अब ज़्यादा गोल्ड नहीं बचा है तो ऑलमोस्ट बंद है वो। और हीराबुद्दीन माइंस है झारखंड में, ये दोनों माइंस होते हैं गोल्ड के। और आयरन ओर का जो राजस्थान में जो माइन है जो भिलवाड़ा में है, भिलवाड़ा अभी न्यूज़ में है कोविड के कारण से, क्या न्यूज़ में है ये बताइएगा मुझे, भिलवाड़ा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, जो इंडिया का जो कोल है उसका क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। तो इंडिया के कोल में ऐश कंटेंट ज़्यादा होता है, लो सल्फर कंटेंट होता है, ऐश फ्यूजन टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो आपको ये पता होगा कि इंडिया में जो कोल होते हैं उसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। एक तो क्या है, इनऑर्गेनिक जो इम्प्योरिटीज़ हैं काफ़ी ज़्यादा है। हमारे पास जो कोल है वो ज़्यादा पुराने नहीं हैं, गोंडवाना टाइम के है, कार्बनिफेरस टाइम के नहीं है, तो इसलिए कोल हमारे पास उतना अच्छे क्वालिटी के नहीं है। ज़्यादा पुराना कोल ज़्यादा अच्छा जलता है, उसमें वाटर कंटेंट कम होता है, ऐश कंटेंट कम होता है। और हमारे पास जो कोल है वो हाई ऐश कंटेंट का है और हाई ऐश फ्यूजन टेम्परेचर का है। तो ये एक थोड़ा सा प्रॉब्लम है जिसके कारण से इंडियन कोल को हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता है। बट इंडियन कोल में एक प्रॉपर्टी है कि यहाँ पे सल्फर का कंटेंट कम है, ठीक। तो इस हिसाब से option second correct, first one and two only correct होना चाहिए, high ash content and low sulphur content, और जबकि हाई ऐश फ्यूजन टेम्परेचर होता है। तो थर्ड स्टेटमेंट गलत है, तो इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है मिनरल रिसोर्स से रिलेटेड पूछा है। कॉपर झारखंड में मिलता है, निकल उड़ीसा में, टंगस्टन केरला में। यहाँ पे बोला है कि 90% नेचुरल रिसोर्सेस। हम लोग अगर ये 90% को हम लोग नहीं देख पाए तो हम लोग ने डायरेक्टली आंसर कर देंगे। देखो आप बोलोगे कि झारखंड में तो मिलना चाहिए, सारा चीज मिलता है, तो ये भी मिलना चाहिए, कॉपर भी मिलना चाहिए, बट ये बोला है 90%। क्या 90% झारखंड में मिलता है? डाउट है। उड़ीसा में निकल 90% मिलता है। देखो आयरन तो श्योरली मिलता है, इसलिए तो उड़ीसा में कौन सा स्टील प्लांट है? राउरकेला स्टील प्लांट।
तो उड़ीसा में राउरकेला जो स्टील प्लांट है और बोकारो में जो स्टील प्लांट है, बोकारो स्टील प्लांट से राउरकेला के स्टील प्लांट के बीच में एक ट्रेन चलती है जो कि बोकारो से कोल माइन को लेके आती है, कोल्स को लेके आती है उड़ीसा में, और उड़ीसा से आयरन ओर को लेके जाती है झारखंड में, ठीक है ना। और नॉर्मली जहां पे भी आयरन मिलता है वहां पे निकल भी मिलता है, ठीक। तो ये दो ऑप्शन आपको समझ आ गया कि निकल और आयरन दोनों ही उड़ीसा में काफी ज्यादा मिलता है, तो इस हिसाब से हो सकता है उड़ीसा करेक्ट आंसर हो सकता है। थर्ड है टंगस्टन केरला में। टंगस्टन केरला में मिलता है कि नहीं? केरला में तो मोनोजाइट सैंड तो मिलता है, ये तो आपको पता है। तो हम लोग थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं इसके बारे में। वैसे अगर हम लोग सिर्फ टू का ऑप्शन लेते हैं तो टू ओनली का ऑप्शन है, वन को हम लोग गलत कर दें तो वन के लिए तीनों ए सी डी खत्म हो जाता है, मतलब हम लोग यहीं से आंसर निकाल सकते हैं बी टू ओनली, भले आपको टंगस्टन के बारे में पता ना हो। तो देखो एलिमिनेशन से ये वाला आंसर आपका बन जा रहा है। वन को आपने रॉन्ग किया, कॉपर 90% यहाँ पे नहीं मिलता, कॉपर तो खेतरी माइंस याद होगा राजस्थान में मिलता है खेतरी माइंस में, एंड मलाजखंड में जो एमपी में मलाजखंड में मिलता है, ये दो जगह पे मिलता है। तो झारखंड में उतना ज़्यादा नहीं मिलता होगा, 90% तो श्योरली नहीं मिलता होगा। ए सी डी को गलत कर दिए तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट होता है, पर हम लोग डिटेल में जाते हैं। उड़ीसा में 95% क्रोमाइट मिलता है, 92% निकल मिलता है, 55% बॉक्साइट एंड 33% आयरन ओर मिलता है। 15% जो कॉपर मिलता है झारखंड में मिलता है, तो 90% तो हो ही नहीं सकता। और टंगस्टन का जो ओर है वोल्फ, वोल्फ्रैम, ये आपको मिलता है राजस्थान एंड वेस्ट बंगाल में, और वो भी 90% नहीं मिलता, ठीक। तो उस हिसाब से ऑप्शन आपको करेक्ट, अ, समझ आ जाएगा कि ये ऑप्शन बी ओनली होगा, बी टू ओनली होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है गोंडवाना रॉक से रिलेटेड। गोंडवाना रॉक में 90% लाइमस्टोन रिजर्व्स हैं। सेकंड स्टेटमेंट, इसमें 90% इंडिया के कोल रिजर्व्स हैं। थर्ड है 90% जो फर्टाइल ब्लैक कॉटन सॉइल है वहां पे है, और नन ऑफ द अबव। तो देखो ब्लैक कॉटन सॉइल के बारे में आपको डाउट हो सकता है कि वहीं पे हो सकता है करके, क्योंकि आपको डेक्कन के साइड में ही दिखता है, पर डेक्कन और गोंडवाना का थोड़ा सा लोकेशन में डिफरेंस है। कोल के रिजर्व हो सकते हैं एंड लाइमस्टोन के रिजर्व्स। देखो ये जो विंध्य सतपुड़ा वाला एरिया है ना, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लाइमस्टोन्स हैं, ठीक है ना। आपको ये मार्बल के पहाड़ भी मिलेंगे आपको ये विंध्य सतपुड़ा में, ठीक है ना, जो अमरकंटक के पास, जबलपुर के पास आपको मिलते हैं। तो 90% ऑफ द लाइमस्टोन रिजर्व्स, तो अगर आप ये देखें कि अरावली भी लाइमस्टोन का बहुत बड़ा रिजर्व है, ठीक है, तो 90% आप नहीं बोल सकते हो, तो आपका ए ऑप्शन गलत हो जाता है और सी ऑप्शन थोड़ा गलत हो जाता है, तो आपके पास बी ऑप्शन का ऑप्शन होता है। तो हम लोग देख लेते हैं, देखो 98% जो कोल होता है इंडिया में वो गोंडवाना रॉक्स में ही है, ठीक, और गोंडवाना रॉक्स के जो कोल हैं वो यंगर हैं कंपेयर टू कार्बनीफेरस, तो इसलिए इंडिया को जिस लेवल का अच्छा अगर कोकिंग कोल ग्रेड का कोयला चाहिए रहता है तो हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता है, ठीक। तो ये option B is correct. Next question जो है By product of the sugar industries से हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, क्या यूजफुल है इसका। जो बैगेज होते हैं, जो आप गन्ना रस, गन्ना जूस पीते हैं, उसके बाद जो कचरा निकल जाता है उसको हम लोग बोलते हैं बैगेज। बैगेज जो है it can be used as a biofuel. अगर आप उसको आग लगाते हैं, सुखा के आग लगा देते हैं तो क्या जलेगा वो। सेकंड है molasses can be used, molasses जो होता है it can be used and as a chemical fertiliser. And third statement है molasses can be used for the production of the ethanol. तो आपको ये तो पता है शुगर केन से एथेनॉल बनता है, तो थर्ड स्टेटमेंट तो शायद करेक्ट होना चाहिए। थर्ड स्टेटमेंट के हिसाब से आप देखो सी बी एंड डी आ जाता है। तो अगर आपको लगे कि एथेनॉल को, एथेनॉल ब्लेंडिंग वाला स्टेटमेंट करेक्ट है और बैगेज वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, तो वन एंड थ्री से आप सी ऑप्शन तक आ सकते हो। पर यहाँ पे हमारे पास वन टू एंड थ्री भी है, मतलब तीनों स्टेटमेंट आपको पता रहना चाहिए। Again read, revise and revise. तो यहाँ पे देखियो बाई प्रोडक्ट जो होता है बैगेज है, ये अच्छा फ्यूल होता है, इसको शुगर मिल वाले ही एनर्जी के लिए यूज करते हैं, आग लगा के बॉयलर जला के फिर अल्टीमेटली आपको टरबाइन चलाना है, ठीक है ना। ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर का काम करता है मोलेसेस जो होते हैं, बट मोलेसेस केमिकल फर्टिलाइजर नहीं है ये, क्योंकि ऑर्गेनिक प्रोडक्ट है, ठीक। तो इसके हिसाब से ऑप्शन कौन सा करेक्ट होना चाहिए, इसके हिसाब से आपका ऑप्शन जो होता है सी वन एंड थ्री, क्योंकि मोलेसेस के बारे में लिखा है केमिकल फर्टिलाइजर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया में स्टील प्रोडक्शन के लिए हम लोग कोल को इंपोर्ट करते हैं कि रॉक फॉस्फेट इंपोर्ट करते हैं कि सल्फेट को, सैल्पीटर को हम लोग करते हैं कि सॉरी सैल्टपीटर को हम लोग करते हैं कि ऑल ऑफ द अबव। तो यहाँ पे आपको पता रहना चाहिए कि हम लोग कोकिंग कोल को इंपोर्ट करते हैं, क्योंकि इंडिया में कोकिंग कोल ग्रेड का आयरन नहीं मिलता, कोकिंग कोल ग्रेड का कोल नहीं मिलता हमारे पास, इसके कारण से हम लोग को रिक्वायरमेंट होती है। सेवेंटी परसेंट इंडिया का जो स्टील प्रोडक्शन होता है वो इसी टाइप के कोल से होता है, इसलिए हम लोगों को इंपोर्ट करवाना पड़ता है, ठीक। तो इसलिए थर्ड ऑप्शन करेक्ट है। India imports millions of the tons of the coals, इसका रीजन क्या है? तो पहला स्टेटमेंट बोला है कि हम लोग अपने कोल के रिजर्व को बचाना चाहते हैं। सेकंड है हमारे पास सफिशिएंट सप्लाई नहीं है, इसलिए हम लोग दूसरे कंट्री से निकालते हैं। थर्ड है स्टील कंपनीज को लार्ज क्वांटिटी का कोकिंग कोल चाहिए। तो अभी थर्ड स्टेटमेंट आपने देखा, third statement should be correct. First statement गलत, करेक्ट नहीं है, क्योंकि देखो हम लोग को कोल कंपल्शन के कारण से मंगाना पड़ता है। अगर इंडिया में कोल रिजर्व होते तो हम लोग श्योरली हम लोग इसको मंगवाते हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट अगर गलत कर देते हैं तो हमारे पास ऑप्शन कौन सा बच जाता है, that is B, two and three only, ठीक है ना। तो कोल इंपोर्ट हम लोग जो करते हैं अराउंड, वैसे कोल इंपोर्ट करते हैं जिसमें ऐश के कंटेंट कम हो, पर हमारे पास जो मिलते हैं इंडिया में ऐश के कंटेंट ज़्यादा मिलते हैं, तो हाई ग्रेड का चाहिए हम लोग को कोल, इसलिए हमारा जो steel authority of India limited SAIL जो होता है वो इंपोर्ट करता है कोल को।
ठीक, तो अगला टॉपिक जो हम लोग पढ़ेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड पढ़ेंगे, बट इससे पहले मैं आपको जस्ट थोड़ा सा और एक कंसेप्ट बताना चाहता हूँ। ये जो शुगर केन एंड बैगेज के बारे में एंड मोलेसेस के बारे में, जो शुगर केन का जो जूस निकलता है उसका जो अगर उसको हम लोग बॉयल करते हैं तो ऊपर से जो मटेरियल निकलता है उसको हम लोग बोलते हैं मोलेसेस, ठीक है ना, मोलेसेस उसको बोलते हैं, जो ऊपर का लिक्विड वाला निकलता है, और वो बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशियस होता है, इसलिए हम लोग उसको बहुत ज़्यादा बहुत सारे चीज़ों पे यूज़ करते हैं, बहुत सारे स्वीट्स में भी यूज़ करते हैं, ठीक है ना। और जैगरी भी उसी से रिलेटेड है, उसको हम लोग ड्राई कर देते हैं। मल्टीपल टाइम अगर हम लोग बॉयल करें तो वो मोलेसेस लिक्विड फॉर्म में निकलता है, और उसी को ड्राई करके सुखा दें तो वो हम लोग का बन जाता है जैगरी, ठीक। तो शुगर केन से रिलेटेड एक और क्वेश्चन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, what is ratooning technique, what is ratooning technique, ठीक। तो यहाँ तक हम लोग एंड करते हैं यहाँ, और नेक्स्ट टॉपिक जो हम लोग डील करने वाले हैं वो लिखा हुआ है यहाँ पे। Thank you.